Hello friends, welcome to my channel, I am Akanksha Agrahari. आज मैं आपको जीएस दृष्टि के भारतीय इतिहास में मध्यकालीन भारत का इतिहास पूरा एक वीडियो में कवर कराने जा रही हूँ। देखिए, मैंने पहले ही बताया है कि, कि अगर आपने पहले से हिस्ट्री को पढ़ रखा है तो आप इस सीरीज को रिवीजन के तौर पर ले सकते हैं, पर जिन्होंने बिल्कुल भी नहीं पढ़ा है वो भी ये सीरीज देख सकते हैं, क्योंकि मैंने बहुत ही बेसिक से बहुत ही अच्छे से सारे टॉपिक को कवर किया है। और हाँ, जब आप एग्जाम दे के आएंगे तो आप खुद बताएंगे इससे आपके मैक्सिमम क्वेश्चन कवर हुए हैं। देखिए, कम टाइम में आप पढ़कर इससे मैक्सिमम आउटपुट ले सकते हैं, क्योंकि मेरा टारगेट यही है कि आप कम पढ़िए, जो भी आपके जो नंबर हैं वो ज़्यादा आए। अभी इतना टाइम नहीं है कि आप मोटी मोटी बुक पढ़ सकें, क्योंकि आप देख रहे हैं, चाहे आप आर ओ की, की बात कर लीजिए, R O A R O exam की बात कर लीजिए, चाहे आप UPPCS की बात कर लीजिए, बहुत कम टाइम बचा है, तो आपके लिए ये रिवीजन के लिए मोस्ट यूजफुल होगी। देखिए, मैंने बताया इस बुक की खास बात यह है कि इसमें चित्रात्मक प्रस्तुति की गई है, मीन्स सभी टॉपिक को बहुत ही अच्छे से चित्र के माध्यम से, जहां जरूरत है चित्र दिया गया है, और रे डायग्राम के माध्यम से सारे टॉपिक को बहुत ही अच्छे से कवर किया गया है। देखिए, मैं तो आपको यही बोलूँगी कि आप जरूर ये चाहे दो तीन तीन दिन पहले आप एग्जाम से इसको रिवीजन के तौर पर जरूर ले देख कर जरूर जाइए। देखिए, आप देख रहे हैं कि इसमें मध्यकालीन भारत के इतिहास केवल 38 से 40 पेज में कवर किया गया है। तो आइए हम देखते हैं इसमें आज हम क्या-क्या कवर करेंगे। देखिए, सबसे पहले हम इसमें भारत पर मुस्लिम आक्रमण, दिल्ली सल्तनत, विजयनगर साम्राज्य, दिल्ली सल्तनत विविध, दिल्ली सल्तनत की शासन व्यवस्था, ये सब हम पढ़ेंगे। और दिल्ली सल्तनत कला एवं स्थापत्य, दिल्ली सल्तनत साहित्य, उत्तर भारत एवं दक्कन के प्रांतीय राजवंश, भक्ति और सूफी आंदोलन, सल्तनत काल विविध, फिर मुगल वंश पढ़ेंगे, मुगल कालीन प्रशासन, मुगल कालीन शासन एवं संगीत एवं चित्रकला, मुगल कालीन साहित्य, मुगल कालीन प्रमुख विदेशी यात्री, मुगल काल विविध, गुरु नानक एवं सिख संप्रदाय, मराठा राज्य और संघ, उत्तर मुगल काल, मुगल काल विविध और मध्य काल विविध, यानी कि पूरा मध्य भारत, मध्यकालीन भारत के इतिहास आज हम लोग कवर करेंगे। देखिए, लेक्चर देखने के बाद आप लोग फीडबैक जरूर शेयर करिएगा और जितना लेक्चर हो आप लोग वो भी शेयर करिएगा, और लेक्चर कैसा लगा ये भी आप बताइएगा। और मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। ओके फ्रेंड्स, आइए स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर से।
आइए देखते हैं मध्यकालीन भारत का इतिहास। सबसे पहले हम देखेंगे भारत पर मुस्लिम आक्रमण। आपसे ये पूछ लिया जाता है कि बताइए कि भारत पर सफल मुस्लिम आक्रमण कब हुआ था, हुआ था तो आप क्या बताएंगे? 712 ईस्वी में हुआ था। किसके द्वारा हुआ था? मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा हुआ था। कब हुआ था? 712 ईस्वी में हुआ था। ये डेट आप याद रखिएगा। देखिए, मैंने आपको बताया है कि जो भी ये पॉइंट हैं, ये पॉइंट वाले मोस्ट इम्पॉर्टेंट होते हैं क्वेश्चन, तो इसको ज़रूर ध्यान में रखिएगा। आइए देखते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे, देखिए, इस्लाम धर्म के प्रवर्तक हज़रत मोहम्मद का जन्म हुआ था। कहाँ हुआ था? मक्का में हुआ था। कब हुआ था? 570 ईस्वी में हुआ था। और इनकी मृत्यु कब हुई थी? ये।
632 ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई थी। भारत का नाम हिंदुस्तान किसने रखा है? ईरानियों ने रखा है। यूनानी, जो यूनानी थे वो भारत को क्या कहते थे? इंडिया कहते थे। हिंदू शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया है? हिंदू उस अरबों ने किया। देखिए ये सब क्वेश्चन है और यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। देखिए भारत पर प्रथम मुस्लिम आक्रमण कब हुआ है? तो वो हुआ है 712 ईस्वी में। किसके द्वारा? मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा। अभी हमने बता डिस्कस किया है। अब देखिए 712 ईस्वी में हिंद को विजित करने वाला मुस्लिम आक्रमणकारी कौन है? मोहम्मद बिन कासिम है। अरब आक्रमण के समय सिंध का शासक कौन था? दाहिर थे। भी पूछा गया था कि अरब आक्रमण के समय उस समय सिंध का शासक कौन था? दाहिर था। और 712 ईस्वी में सिंध को विजित करने वाला अरब वो मुस्लिम आक्रमणकारी कौन थे? मोहम्मद बिन कासिम थे। और अरब आक्रमण के समय सिंध का शासक कौन था? दाहिर था। अब आइए हम देखते हैं अरबों पर सिंध पर आक्रमण। देखिए इसका प्रमुख कारण क्या था? सबसे पहले हम देखते हैं इसके प्रमुख कारण क्या था। देखिए हिंद महासागर में बंदरगाह की खोज करना और समुद्री डाकुओं की समस्या था। क्या था? एक दो कारण थे। एक था हिंद महासागर में बंदरगाह की खोज करना, दूसरा था समुद्री डाकुओं की समस्या था। और उस समय का जो तात्कालिक कारण क्या था? देखिए समुद्री डाकुओं द्वारा अरब व्यापारियों पर हमला कर देना तथा जहाज़ों पर कब्जा करना। यानी कि मेन कारण क्या था कि समुद्र की समुद्री डाकू डाकुओं से ये सब परेशान थे। तो समुद्री डाकुओं द्वारा अरब व्यापारियों पर हमला करना तथा जहाज़ों पर कब्जा करना। अब देखिए, अब आइए देखते हैं, ये देखिए 712 ईस्वी पे देवल पर विजय प्राप्त की थी। आइए देखते हैं इसके परिणाम क्या हुए इस युद्ध के। इसके परिणाम ये हुए हैं, देखिए राजनीतिक, सिंध एक रणनीतिक क्षेत्र है जिस पर अरबों का कब्जा हुआ। सांस्कृतिक कारण क्या है? भारत में इस्लाम धर्म का बीजारोपण हुआ है। भारतीय ग्रंथों का अरबी भाषा में अनुवाद किया गया है। ये सब इसके परिणाम हुए। अब देखिए नोट क्या है, देखिए इस इतिहासकार स्टैनले लेनपूल ने अरबों के सिंध पर आक्रमण की घटना को महत्वहीन मानते हैं। जो इतिहासकार स्टैनले लेनपूल है वो कहते हैं कि अरबों के सिंध पर आक्रमण की घटना को ये महत्व मतलब नहीं देते हैं। अरबों के यानी कि अरब के विजय के कारण क्या थे? देखिए उनकी जो सेना थी मतलब अश्व सेना थी वो बेहतर थी। दाहिर के प्रति आंतरिक विश्वासघात किया गया। देखिए दाहिर कौन थे? ये दाहिर थे ये सिंध क्षेत्र का अंतिम हिंदू शासक। जो दाहिर थे ये सिंध क्षेत्र के अंतिम हिंदू शासक थे, ठीक है, याद रखिएगा।
अरबों की बेहतर तीरंदाज सेना थी, मतलब कहने का मतलब ये था कि अरबों की जो सेना थी ये बेहतर थी। अब देखिए दाहिर, ये देखिए दाहिर कौन थे? सिंध क्षेत्र का अंतिम हिंदू शासक जो कि ये ब्राह्मण थे, दाहिर थे। अब आइए देखते हैं अरोड़ या अरोड़ का युद्ध कहाँ पे हुआ था? सिंधु नदी का तट पे हुआ था, 712 ईस्वी में हुआ था। किनके बीच में हुआ था? मोहम्मद बिन कासिम तथा दाहिर के मध्य। देखिए जो हमने बताया था कि भारत पर प्रथम सफल मुस्लिम आक्रमण किसके, अ, कब हुआ था? तो जो हुआ था 712 ईस्वी में हुआ था। किसने किया था? मोहम्मद बिन कासिम ने किया था। तो जो, जो ये युद्ध हुआ था, ये युद्ध अरोड़ का युद्ध कहलाता है और ये किसके बीच में हुआ था? मोहम्मद बिन कासिम तथा दाहिर के मध्य हुआ था। इसका परिणाम क्या हुआ कि दाहिर जो है मारा गया। दाहिर अभी हमने बताया है कौन है, सिंध क्षेत्र का अंतिम हिंदू शासक हैं। जैसे देखिए महमूद गजनवी आते हैं। देखिए जो महमूद गजनवी आते हैं, आइए देखते हैं इनका कुछ परिचय। गजनी का शासन, गजनी का जो शासक है उन उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी में बना महमूद गजनवी। शिक्षित एवं सुसभ्य था, विद्वानों एवं कलाकारों का ये संरक्षक था। संस्कृत मुद्रा लेख युक्त चांदी के सिक्के जारी किए गए हैं। संस्कृत मुद्रा लेख युक्त चांदी के सिक्के जारी किए गए हैं। नेक्स्ट देखिए, देखिए महमूद गजनवी के दरबारी, जो दरबारी इतिहासकार हैं इनके बारे में पूछा जाता है। जो, जो इनके जो दरबारी इतिहासकार हैं ये कौन है? उतबी हैं। कौन है? उतबी हैं। ये, ये किताब उल यामनी, तारीख ए यामनी के लेखक है। ये भी इनकी ये, ये भी इनके ये पूछा जाता है इन्होंने क्या लिखा है, तो ये लिखे हैं किताब उल यामनी, तारीख ए यामनी के ये लेखक हैं। कौन? उतबी। ये पूछा जाता है। अब देखिए दरबारी विद्वान कौन है? अलबरुनी। अलबरुनी इनके बारे में भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए अलबरुनी आपसे ये पूछा, पूछा जाता है कि वो कौन सा विद्वान है जो गजनी के साथ भारत आया था, तो वो कौन है? वो अलबरुनी ही थे। अब देखिए नेक्स्ट क्या है, बैहाकी। बैहाकी क्या कहते हैं? तारीख ए सुबुक्तगीन के लेखक है बैहाकी। और क्या है? उजारी। एक तो अलबरुनी, एक तो अलबरुनी है जो ये गजनी के साथ भारत आया था, और ये बैहाकी क्या है, इसके ये तारीख ए सुबुक्तगीन के लेखक हैं। एक उजारी है, ये फारस का कवि है। तुसी एवं उनसुरी ये खुरासानी विद्वान, विद्वान अस, आ, विद्वान है। अशजाती फारूकी ये सब दरबारी विद्वान हैं। लेकिन आपको ध्यान में क्या रखना है, अलबरुनी के बारे में ज़्यादा ध्यान में रखना है, ठीक है, ओके। और क्या ध्यान रखना है, दरबारी इतिहासकार उतबी के बारे में ध्यान रखना, और इनकी ये जो ये लेखक है, ये जो लिखे हैं इसके बारे में क्वेश्चन बनते हैं, तो आपको ये सब ध्यान में रखना है। अब देखिए क्या है, अब नेक्स्ट देखिए महमूद गजनवी का भारत पर आक्रमण। इनका जो भारत पर आक्रमण हुआ है, देखिए इन्होंने कुल सत्रह बार आक्रमण किया है। देखिए सत्रह बार आक्रमण किया है। इनका जो उद्देश्य क्या था, जो है मुख्यतः लूटपाट करना। देखिए आपसे भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि महमूद गजनवी ने सोमनाथ मंदिर की लूट कब की थी, तो आप क्या बताएंगे, 1025 से 1026 ईस्वी के मध्य की थी, सोमनाथ मंदिर की लूट की थी। इनका जो आक्रमण है ये, ये कब तक आक्रमण कर रहे थे, उन्नीस सौ निन्यानवे, वो सॉरी, नौ सौ निन्यानवे से दस सौ सत्ताईस ईस्वी तक ये क्या कर रहे थे? आक्रमण कर रहे थे। कुल कितने बार आक्रमण किए हैं? सत्रह बार आक्रमण किए हैं। इनका उद्देश्य क्या था? मुख्यतः लूटपाट करना इनका प्रमुख उद्देश्य था। अब नेक्स्ट देखिए, दस सौ उन्नीस से दस सौ बीस ईस्वी पे इन्होंने चंदेलों पर प्रथम आक्रमण किया है और तत्कालीन शासक विद्याधर थे, अपने वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक थे। अब नेक्स्ट आइए हम देखते हैं अल बरूनी के बारे में। देखिए अल बरूनी तो पहले आप ध्यान रखिएगा, ये गजनी के साथ भारत आया था। देखिए इनको संस्कृत का ज्ञाता भी कहते हैं और ये पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान है। ये भी आपसे क्वेश्चन इससे बना हुआ है। आपसे भी पूछा गया है कि अल बरूनी, अल बरूनी जो है वो किस देश का निवासी है? तो वो है खीवा का निवासी है। इसकी रचना क्या है अल बरूनी की? तहकी-, तहकीक ए हिंद, अरबी भाषा की इसकी रचना है। अरबी भाषा में है, इसने लिखा है तहकीक ए हिंद की इसने रचना की है। इनकी रचना भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इनका जन्म कभी कभी पूछ लिया जाता है सात सौ तिहत्तर ईस्वी में। ग्यारहवीं सदी में महमूद गजनी के साथ इसका भारत आगमन हुआ है। ये इतिहासकार के साथ साथ देखिए, इतिहासकार के साथ साथ खगोल विज्ञान, भूगोल, तर्कशास्त्र, औषधि विज्ञान, गणित तथा धर्म और धर्मशास्त्र का इसको ज्ञाता भी कहते हैं। तो ये थे अलबरूनी के बारे में और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा मैं आपको बता दूंगी, क्योंकि है तो बहुत कुछ है, लेकिन आपको बस वही पढ़ना है जो एग्जाम में जहाँ से क्वेश्चन पूछने के बहुत सारे चांसेस हैं। अब आइए हम देखते हैं मोहम्मद गोरी के बारे में। देखिए सबसे पहले आप देखिए कि मोहम्मद गारी, मोहम्मद गोरी का प्रथम आक्रमण कब हुआ था? तो ये हुआ था ग्यारह सौ पचहत्तर ईस्वी में मुल्तान में हुआ था। देखिए इनके जो सिक्के थे, एक तरफ देवी लक्ष्मी की आकृति की, दूसरी तरफ अरबी में कलमा, कलमा जो है खुदा हुआ था इनके सिक्के में। एक, एक, एक सिक्के, एक तरफ कौन थे सिक्के में? लक्ष्मी की आकृति, दूसरे तरफ अरबी में कलमा खुदा हुआ था। इनके जो प्रमुख विजय क्या थी? प्रमुख विजय ये पंजाब विजय, पेशावर विजय, सिंध विजय। अब देखिए फिर ये उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में गुजरात पर आक्रमण करते हैं भारतीय शासक मूलराज सेकंड में। इस आक्रमण के समय जो नायिका देवी ने सैन्य नेतृत्व किया है और आबू, आबू पर्वत के निकट युद्ध हुआ है। मोहम्मद गोरी की भारत में इसमें प्रथम पराजय थी, यानी इनकी हार थी। देखिए इसमें जो है, जो उस समय इन्होंने आक्रमण किया है गुजरात पर आक्रमण उन्नीस ग्यारह सौ अठहत्तर ईस्वी में किया है। भारतीय शासक मूलराज सेकंड थे। इस आक्रमण का जो नेतृत्व कौन कर रहा था? नायिका देवी, इन्हें सैन्य नेतृत्व किया। और ये युद्ध कहाँ हुआ? आबू पर्वत के निकट हुआ। और मोहम्मद गोरी की भारत में इनकी जो प्रथम पराजय, इनकी हार हुई है। अब देखिए फिर ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपकी ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में, ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में, में देखिए तराइन का प्रथम युद्ध हुआ। आपसे पूछा जाता है कि तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ है? तो ये हुआ है ग्यारह सौ इक्यानवे, ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में। किनके बीच? मोहम्मद गोरी बनाम पृथ्वीराज चौहान के बीच। परिणाम क्या हुआ कि मोहम्मद गोरी की पराजय हुई, लेकिन हाँ फिर गोरी ने हार नहीं मारी।
हार नहीं मानी। फिर इन्होंने ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में फिर से तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ। किनके बीच हुआ? मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच हुआ। फिर इस समय क्या हुआ, मतलब इनका परिणाम, इनका परिणाम क्या हुआ? पृथ्वीराज चौहान परास्त हो गए, ये हार गए। और फिर इस समय भारत में मुस्लिम शक्ति की स्थापना का मार्ग प्रशस्त किया, तभी से हो गई है ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में आपसे पूछा जाता है। अब नेक्स्ट देखिए चंदावर का युद्ध, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चंदावर का युद्ध हुआ था ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में, किनके बीच में भी पूछा जाता है? तो मोहम्मद गोरी और कन्नौज के शासक जयचंद के मध्य में हुआ था। किनके बीच में हुआ था? मोहम्मद गोरी और जयचंद्र के मध्य हुआ था। मोहम्मद गोरी की ओर से सैन्य नेतृत्व कौन कर रहे थे? कुतुबुद्दीन ऐबक कर रहे थे। तो कौन जीते थे? तो जीते थे कौन? मोहम्मद गोरी की जीत हुई थी। तो ये थे हमारे मोहम्मद गोरी के, मोहम्मद गोरी के कुछ मोस्ट इम्पॉर्टेंट तथ्य। अब देखिए कुछ और देखते हैं मोहम्मद गोरी के। इन्होंने 1206 ईस्वी में, 1206 ईस्वी में खोखरों के विरुद्ध अंतिम अभियान किया है। और देखिए मोहम्मद गोरी के तीन उत्तराधिकारी हुए हैं। कौन तीन उत्तराधिकारी हुए हैं? आइए हम देखते हैं। एक हुए हैं कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक यही गुलाम वंश के संस्थापक हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक यही गुलाम वंश के संस्थापक बनते हैं। फिर दूसरे कौन है? नसरुद्दीन कुबाचा, ये सिंधी पर वो करते हैं। तीसरे कौन है? ताजुद्दीन यालदौज, ये गजनी में करते हैं। ये इनके तीन उत्तराधिकारी हुए हैं। अब आइए नेक्स्ट देखते हैं इख्तियारुद्दीन मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी के बारे में। आइए हम देखते हैं खिलजी के बारे में। देखिए जो ये मध्य भारत है, थोड़ा जो इसके वर्ड होते हैं ना, थोड़ा सा टफ होते हैं, एक दो बार आप पढ़ेंगे ना तो अच्छे से आ जाएंगे, ठीक है। तो क्या है, बख्तियार खिलजी के बारे में हम पढ़ते हैं। देखिए आइए हम देखते हैं इनके बिहार विजय के बारे में और बंगाल विजय के बारे में। देखिए बिहार पर इन्होंने आक्रमण किया और राजधानी जो बनाई है ओदंतपुरी पर इन्होंने कब्जा किया। नालंदा एवं विक्रमशिला विश्वविद्यालय को इन्होंने नष्ट किया। जो खिलजी थे, जो आप पढ़, जो आप देख रहे हैं, नालंदा और विक्रमशिला विश्वविद्यालय हैं, इन्होंने इनको नष्ट कर दिया। बंगाल विजय पर क्या किया इनको, बंगाल पर आक्रमण किया और जो, जो राजधानी बनाई है लखनौती को राजधानी घोषित कर दिया गया है। जो तत्कालीन शासक लक्ष्मण सेन बिना युद्ध किए ही वो भाग गया है और पूर्वी बंगाल में शरण ले लिया है। तो ये था ये, ये खिलजी के बिहार विजय और बंगाल विजय था। अब देखिए राजपूतों के हार के कारण क्या थे, जो राजपूत थे वो हार के उनके कारण क्या थे। सबसे पहले हम देखेंगे राजनीतिक कारण। देखिए राजनीतिक कारण क्या था, राजनीतिक जो विखंडन हो गया था, राजपूतों में एकता का अभाव। सबसे पहले मैं आपसे यही बोलती हूँ कि अगर एकता कहीं नहीं रहेगी, चाहे वो कहीं की बात कर लो, तो वहाँ पे फूट पड़ना तय है, यानी कि वहाँ पे उसकी हार, हार मानना तय है। तो एकता में, राजपूतों में एकता का भाव, कन्नौज हेतु त्रिपक्षीय संघर्ष में भागीदारी। अब आइए हम देखते हैं सामाजिक और सांस्कृतिक कारण क्या है। राजपूतों का आदर्शवादी होना, शत्रुओं को क्षमा दान देना, ये शत्रुओं को अपने क्षमा कर देते थे, और जाति प्रथा, ये इनके सामाजिक सांस्कृतिक कारण थे। अब आइए हम देखते हैं धार्मिक कारण क्या है। धर्म, नैतिक नियमों की अखंडता रक्षा, तुर्कों की भांति धार्मिक उन्माद में न होना।
और सैन्य कारण क्या है? स्थायी सेना का अभाव, सामंतवाद, युद्ध की पारंपरिक विधि का अनुसरण करना, ये इनके सैन्य विधि का कारण था। अब आइए हम देखते हैं महत्वपूर्ण तथ्य क्या है। देखिए,
देखते हैं अलप्तगीन के बारे में। जो अलप्तगीन हैं ये यामिनी वंश के संस्थापक हैं। फरिश्ता, फरिश्ता कौन है? तारीख ए फरिश्ता के ये लेखक हैं। फिरदौसी पूछा जाता है, फिरदौसी ये शाहनामा के लेखक कौन है? तो फिरदौसी हैं। कुतुब मोहम्मद गौरी ने कुतुबुद्दीन ऐबक को प्रथम इक्ता प्रदान किया। जो मोहम्मद गौरी ने कुतुबुद्दीन ऐबक को प्रथम इक्ता प्रदान किया। भीमदेव प्रथम पूछा जाता है सोमनाथ मंदिर का पुनर्निर्माण करवाया। सोमनाथ मंदिर का पुनर्निर्माण कौन करवाया? तो भीमदेव प्रथम। तो ये आप ध्यान में रखिएगा और फिरदौसी भी इम्पोर्टेंट है। अब आइए देखते हैं आइए देखते हैं दिल्ली सल्तनत। सबसे पहले हम देखेंगे गुलाम वंश। देखिए आपसे पूछा जाता है कि गुलाम वंश के संस्थापक कौन है, तो आप क्या बताएंगे? संस्थापक कौन है? कुतुबुद्दीन ऐबक। देखिए इसे गुलाम वंश क्यों बोला जाता है? क्योंकि ये जो कुतुबुद्दीन ऐबक थे ये मोहम्मद गोरी के क्या थे? ये, ये गुलाम थे, इसलिए इसको गुलाम वंश बोलते हैं। 1206 से 1290 ईस्वी तक दिल्ली सल्तनत के ये सुल्तान थे। कौन? ये जो गुलाम वंश चलेगी, ठीक है। सभी तुर्क सुल्तान अलग-अलग वंश के थे। जो, जो ये थे तुर्क सुल्तान, ये अलग-अलग वंश के थे। स्वतंत्र माता-पिता की संतान थे। गुलाम वंश के सुल-, जो गुलाम वंश है, सुल्तान की जगह प्रारंभिक तुर्क सुल्तान या दिल्ली के ममलूक सुल्तान कहना अधिक उपयुक्त है। यानी कहने का मतलब ये है कि इनको सुल्तान की जगह पे हम क्या कह सकते हैं? प्रारंभिक तुर्क सुल्तान कह सकते हैं या दिल्ली के ममलूक सुल्तान कह सकते हैं। ये उससे सुल्तान की जगह इनको बोल सकते हैं। कहने का मतलब ये है, ठीक है। तो आइए हम देखते हैं कि गुलाम वंश के शासकों का कार्यक्रम, गुलाम वंश कब तक चलेगा? मैंने अभी बताया है कि उन्नीस वो उन्नीस कह रही हूँ, बारह सौ छः से बारह सौ नब्बे तक गुलाम वंश चलेगा, ठीक है। ये शासक रहेंगे दिल्ली सल्तनत के। सबसे पहले कौन आएंगे? कुतुबुद्दीन ऐबक। देखिए हैं तो इतने सारे, लेकिन आपको इतने सारे के बारे में नहीं पढ़ना है, जो इंपॉर्टेंट होगा सब सिर्फ मैं उसको वही बताऊंगी। ये इनका जो रहेगा 1206 से 1210 ईस्वी तक। फिर आएंगे इल्तुतमिश, ये भी इंपॉर्टेंट है, 1211 से 1236 ईस्वी तक। रजिया सुल्तान, ये भी इंपॉर्टेंट है, 1236 से 1240 ईस्वी तक। अब आइए देखिए इनका है अलाउद्दीन महसूद शाह, गयासुद्दीन बलबन, ये, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है अलाउद्दीन महमूद शाह, लेकिन गयासुद्दीन बलबन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये बारह सौ छियासठ से बारह सौ छियासी ईस्वी तक है। फिर आराम शाह आते हैं, फिर रकुनुद्दीन फिरोज आते हैं, फिर कौन आते हैं? मोइजुद्दीन बहराम शाह, फिर नसरुद्दीन महमूद शाह, फिर मोइजुद्दीन मोहम्मद कैकुबाद, फिर क्यूमर्स आते हैं, क्यूमर्स उन्नीस सौ वो बारह सौ नब्बे ईस्वी में।
अब आते हैं हम देखते हैं उपाधि, जो कुतुबुद्दीन ऐबक है इनकी उपाधि क्या है। देखिए इनको जो बोला जाता है इनकी उप-, उपाधि है, देखिए कुरान ख्वां में, कुरान ख्वां में सुरीले, सुरीले स्वर में कुरान पाठ। और लाल बख्श इनको बोला जाता है। क्यों बोला जाता है? क्योंकि अधिक दान करने के कारण इनको नया नाम मिलता है लाल बख्श। एक है कुरान ख्वान, जो सुरीले स्वर में कुरान पाठ करते थे, इसलिए इनको कुरान ख्वान बोल दिया गया है। और लाल बख्श इसलिए बोलते हैं अधिक दान करने के कारण मिला नया नाम, ये इंपॉर्टेंट है। देखिए ऐबक के समय, ऐबक के समकालीन विद्वान या ऐबक के समय इतिहासकार कौन-कौन थे? एक इतिहासकार थे हसन निजामी, हसन निजामी ये ताज उल मासिर हैं, और जो है इन और कौन है फ़क्रे बुद्धबीर, ये हैं सजरा ए असम्ब के। इतने इंपॉर्टेंट नहीं बट आप ऐसे थोड़ा ध्यान रखिएगा। देखिए इनका जो परिचय है ये देखिए, ये गुलाम वंश के प्रथम शासन है, है क्या है ये गुलाम वंश के प्रथम शासक हैं। तुर्क जनजाति से संबंधित है। किससे संबंधित है? तुर्क जनजाति से संबंधित है। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट देखिए, आजीवन सुल्तान की उपाधि से ये परहेज करते थे, ये सुल्तान की उपाधि से परहेज करते थे। मलिक और सिपाह सलार की पदवी के साथ इन्होंने शासन किया। मृत्यु कब हुई है? 1210 ईस्वी में। पूछा जाता है क्या आ, वो कौन सा ऐसा सुल्तान है जिसकी मृत्यु चौगान खेलते समय घोड़े से गिरकर हुई है, तो वो कौन है? कुतुबुद्दीन ऐबक हैं। अब देखिए इनके जो प्रारंभिक जीवन है इनका काजी अजीज कूफी द्वारा दास के रूप में क्रय किया गया था। इनको गजनी में मोहम्मद गोरी द्वारा इनको खरीद लिया गया था। इनका जो जीवन है क्या है, काजी अजीज कूफी द्वारा दास के रूप में इनको खरीदा गया। फिर गजनी ने गोरी, गजनी में जो गजनी में गोरी ने इनको खरीद लिया था। फिर गोरी द्वारा अमीर ए आखुर के पद पर इनको प्रोन्नत कर दिया गया है। अब देखिए नेक्स्ट देखिए, आइए देखते हैं इनका निर्माण कार्य। निर्माण कार्य इनसे पूछा जाता है। इनका जो निर्माण कार्य दिल्ली में इन्होंने किया है, किस नाम से, जो हम देखते हैं कुतुब मीनार, कुवत उल इस्लाम मंदिर के मस्जिद के रूप में। अजमेर में इन्होंने क्या किया है, अढ़ाई दिन का झोपड़ा अजमेर में इन्होंने इन्होंने बनवाया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है कुतुब मीनार और अढ़ाई दिन का झोपड़ा। अब देखिए नेक्स्ट क्या है इनका, इनका जो महत्वपूर्ण तथ्य है, इनका जो राज्याभिषेक है जून 1206 ईस्वी में गोरी की मृत्यु के तीन माह बाद कराया गया और राजधानी लाहौर बनाई गई। मुक्ति पत्र भी दिया गया है इनको। 1208 ईस्वी में गोरी के उत्तराधिकारी गौर सुल्तान गियासुद्दीन महमूद द्वारा इनको दास्ता से मुक्त कर दिया गया है। इनको दास्ता से मुक्त किसने किया है? गियासुद्दीन महमूद द्वारा दास्ता से इनको मुक्त कर दिया गया है 1208 ईस्वी में। अब देखिए इनके सब हो गए, इनके उपाधि के बारे में हमने जान लिया और इनका प्रारंभिक जीवन निर्माण कर। अब हम देखते हैं, देखिए ऐबक का पुत्र आराम शाह, जो ऐबक का पुत्र था आराम शाह, थोड़े समय के लिए देखिए थे आराम शाह का जो है ये 1210 से 1211 ईस्वी तक इसने शासन किया। तो जो ऐबक का पुत्र था आराम शाह थोड़े समय के लिए गद्दी पर बैठा, लेकिन जो इल्तुतमिश था उसने उसको हटा दिया। तो अब हम देखेंगे इल्तुतमिश के बारे में। बारह सौ, बारह सौ ग्यारह ईस्वी से 1236 ईस्वी तक ये क्या करता है, शासन करता है।
खलीफा से प्राप्त अधिकार, इसको क्या मिलता है? सुल्तान के पद की स्वीकृति, सुल्तान ए आजम की उपाधि इसको मिलती है। बारह सौ उनतीस ईस्वी में, में खिलअत प्रमाण पत्र इसको मिलता है। ये खलीफा से प्राप्त अधिकार है। ये जो है इल्तुतमिश है, ये दिल्ली, दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक है। आपसे एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक कौन है, तो कौन है? इल्तुतमिश है। इल्तुतमिश प्रथम वैध सुल्तान है। इक्ता प्रणाली पूछा जाता है, इक्ता प्रणाली किसने शुरुआत की थी? तो इल्तुतमिश ने ही शुरुआत की थी। क्षेत्रों का इक्ता में विभाजन करना, ये इक्ता प्रणाली बोलते हैं। आप देखते हैं नेक्स्ट देखते हैं हम लोग इल्तुतमिश के और बारे में। इनका जो परिचय है इल्तुतमिश है, ये भी एक कौन है? तुर्क है। ये, ये इलबारी जनजाति, इलबरी जनजाति से संबंधित तुर्क हैं। किससे हैं? इलबरी जनजाति से संबंधित तुर्क हैं। इनका अन्य नाम क्या है? गुलाम का गुलाम। आपसे क्वेश्चन पूछा गया एक बार कि गुलाम का गुलाम किसे कहा जाता है, तो आप क्या बताएंगे? इल्तुतमिश को कहा जाता है। देखिए क्यों कहा जाता है? जो गुलाम थे, जो कुतुबुद्दीन ऐबक थे, वो मोहम्मद गोरी के गुलाम थे। जो इल्तुतमिश थे ये, ये कुतुबुद्दीन ऐबक के गुलाम थे, इसलिए इनको बोला जाता है गुलाम का गुलाम। आप ध्यान में रखिएगा। ये बदायूं का, बदायूं का सूबेदार थे। कब थे? सुल्तान बनने से पहले। गोरी के आदेश पर, मोहम्मद गोरी के आदेश पर ऐबक द्वारा दास्ता से इनको मुक्त कर दिया गया है। ठीक है, गोरी के आदेश पर ऐबक द्वारा दास्ता से इनको मुक्त कर दिया। गोरी ने आदेश दिया तो ऐबक ने इनको मुक्त कर दिया। इनकी जो प्रशासन था ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है चालीस सरदारों का गुट यानी कि तुर्कान ए चहलगानी किसने प्रारंभ की थी? चहलगानी व्यवस्था का प्रारंभ किसने किया था? तो इल्तुतमिश ने प्रारंभ किया था। अब देखिए सिक्के, सुल्तान सल्तनत कालीन भारत में सर्वप्रथम शुद्ध अरबी सिक्के जारी किए। शुद्ध अरबी सिक्के किसने जारी किए हैं? इल्तुतमिश ने जारी किए हैं। सिक्कों पर टकसाल का नाम लिखवाने की परंपरा का प्रारंभ किया गया है। टंका क्या है? टंका चांदी के सिक्के पूछा जाता है, जीतल तांबे के सिक्के भी इन्होंने ये प्रारंभ किया है। सिक्कों पर टकसाल का नाम लिखवाने की परंपरा का भी प्रारंभ किया है। और टंका किसको बोला जाता था? चांदी के सिक्के। जीतल जो बोला जाता था तांबे के सिक्के को, टंका चांदी के और जीतल तांबे के सिक्कों को बोला जाता था। तो ये सब इल्तुतमिश ने सिक्के के बारे में सब किए। अब देखिए कुछ और देखते हैं महत्वपूर्ण तथ्य। भारत के उत्तर पश्चिमी सीमा पर चंगेज खां का आक्रमण हुआ, आगमन हुआ। भारत के उत्तर पश्चिमी सीमा पर चंगेज खां का आगमन हुआ। चंगेज खां के विरुद्ध मंगबर्नी को सहायता देने से इनकार कर दिए और ये कुतुब मीनार का जो निर्माण अधूरा रह गया था इन्होंने पूरा कराया। ठीक है, ओके। तो ये थे इल्तुतमिश के बारे में और जो कि इंपॉर्टेंट है आपसे पूछा जाता है। अब आइए देखते हैं रजिया सुल्तान के बारे में मोस्ट इंपॉर्टेंट आपसे पूछा जाता है कि मध्यकालीन भारत की प्रथम मुस्लिम शासिका कौन है, तो वो है रजिया सुल्तान है। इनका जो शासन है ये 1236 से 1240 ईस्वी तक ये शासन करते हैं। अब आइए ये देखते हैं राज्य की शक्ति को सुल्तान के हाथों में केंद्रित करने पर बल दिया गया है। सत्ताच्युत करने में तुर्कों का हाथ है, इनको सत्ता से हटाने का तुर्कों का इनका हाथ है। नेक्स्ट देखिए हम देखते हैं बलबन के बारे में, जो कि मैंने बताया है कि बलबन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इनका जो परिचय है बलबन का, ये, ये कब तक करते शासन? बारह सौ छाछठ से बारह सौ छियासी ईस्वी तक ये सुल्तान बनते हैं। पूरा नाम इनका क्या सा है? गयासुद्दीन बलबन है। इनका जो उपाधि क्या है? उलुग खां गियासुद्दीन इनका उपाधि है। वास्तविक नाम इनका क्या है? बहाउद्दीन है। उपनाम इनको क्या रखा गया है? बलबन खुर्द, कनिष्ठ बलबन है। इलबारी, वो इलबरी तुर्क से ये संबंध रखते हैं। इनका जो प्रारंभिक जीवन है इनका देखिए क्या है, बचपन में मंगोलों द्वारा इनको पकड़ लिया गया है। गजनी में बसरा के ख्वाजा जमालुद्दीन बसरा ने इनको खरीदा था। फिर बारह सौ बत्तीस ईस्वी में दिल्ली इनको लाया गया है। फिर बारह सौ तैंतीस ईस्वी में ग्वालियर विजय के पश्चात इल्तुतमिश ने इनको खरीद लिया है। समझ में आया? बचपन में इनको मंगोलों ने पकड़ लिया था और गजनी में बसरा के ख्वाजा जमालुद्दीन ने इनको जमालुद्दीन बसरी ने इनको खरीद लिया था और बारह सौ बत्तीस ईस्वी में दिल्ली इनको लाया गया और बारह सौ तैंतीस ईस्वी में ग्वालियर विजय के पश्चात इल्तुतमिश ने इनको खरीद लिया था। ठीक है, अब देखते हैं इनका पद एवं वैवाहिक संबंध। खसदार का पद प्राप्त हुआ इल्तुतमिश से इनको, अमीर ए शिकार रजिया से इनको मिला, अमीर ए आखूर बहराम शाह से इनको मिला, नायब ए ममलिकात नसरुद्दीन महमूद से इनको मिला। नोट देखिए, बारह सौ उनचास ईस्वी में पुत्री हुजैदा का विवाह सुल्तान नसरुद्दीन महमूद से इन्होंने किया। ठीक है, पुत्री हुजैदा का जो विवाह है सुल्तान नसरुद्दीन महमूद से इन्होंने किया। अब देखते हैं हम लोग शासनकाल इनको। देखिए, इन्होंने नवराज जो नवरोज त्यौहार मनाने की प्रथा आरंभ किया गया है। आपसे पूछा जाता है कि नवरोज त्यौहार मनाने की प्रथा किसने आरंभ किया है, तो वो बलबन ने स्टार्ट किया है। दीवान ए अर्ज सैन्य विभाग की व्यवस्था की स्थापना की है मंगोलों से मुकाबला करने के लिए। सेना मंत्री इमाद उल मुल्क वजीर के आर्थिक नियंत्रण से इन से मुक्त किया गया है। है देखिए, राजस्व राजत्व सिद्धांत क्या है इनके, इनके सिद्धांत क्या है पूछा पूछा जाता है कि आपसे पूछ लिया जाता है कि लौह और यानी रक्त और लौह की नीति किसकी है, तो वो बलबन की है। सुल्तान का पद ईश्वर प्र, ईश्वर प्रदत्त है। इन्होंने कहा कि सुल्तान का जो पद है वो ईश्वर प्रदत्त है। सुल्तान का निरंकुश होना आवश्यक है। सिजदा और पाबोस की रीतियाँ प्रारंभ की गई, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि सिजदा और पाबोस की रीतियाँ किसने प्रारंभ की थी, तो वो है बलबन है। अब देखते हैं हम बलबन के विचार क्या हैं। इनके विचार क्या है। देखिए, राजा जो है वो धरती पर ईश्वर का प्रतिनिधि है, नियामत नियामत एक खुदा यानी ईश्वर का प्रतिनिधि है। राजा जिल्ले अल्लाह या जिल्ले इलाही ये ईश्वर का प्रतिबिंब है। क्या कहा, जो राजा है ये जिल्ले अल्लाह ये जिल्ले इलाही ईश्वर का प्रतिबिंब है और राजा धरती पर ईश्वर का प्रतिनिधि है, जिसने बोला जाता है नियामत एक खुदाई। मान मर्यादा में राजा का जो क्रम है पैगंबर के बाद आता है। बुगरा खां पुत्र को इन्होंने सलाह क्या दी है, सुल्तान का पद निरंकुशता का सजीव प्रतीक है, लौह और रक्त नीति के ये संस्थापक हैं। अब आइए हम देखते हैं बलबन की मृत्यु। जो बलबन की जो मृत्यु हुई थी ये बारह सौ छियासी के साथ इनकी मृत्यु हो गई थी और इसी के साथ सुल्तान का जो पद है इनसे हट जाता है। ठीक, कौन आते हैं? कैकुबाद आते हैं। बलबन की मृत्यु के बाद उसका पौत्र गद्दी पर बैठा है कैकू कैकुबाद हैं। 1290 ईस्वी में, 1290 ईस्वी में कैकुबाद ने जलालुद्दीन फिरोज को आरिज ए मुमालिक का पद दिया है। कैकुबाद ने जलाल, जलालुद्दीन फिरोज को आरिज ए मुमालिक का पद दिया है। अब कौन आते हैं? खिज-, खिलजी वंश आते हैं। देखिए खिलजी वंश में सबसे पहले कौन आते हैं? जलालुद्दीन खिलजी है। इनका जो राज्याभिषेक हुआ है 1290 ईस्वी में इनका राज्याभिषेक हुआ है। खिलजी वंश की स्थापना यही करते हैं। आदर्श इनका क्या है? उदार निरंकुशवाद है। इनका जो इनको, इनका जो आदर है, आदर्श है क्या है? उदार निरंकुशवाद है। अलाउद्दीन को इन्होंने क्या किया? अलाउद्दीन को अमीर, अमीर ए तुजुक का पद दिया है और पुत्री का जो विवाह है अलाउद्दीन से इन्होंने कर दिया है। अब हम देखेंगे अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी का जो है ये बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह ईस्वी तक ये शासन करते हैं। अलाउद्दीन खिलजी है, ये प्रथम सुल्तान है। भूमाइश की जो सॉरी भूमि की पैमाइश कराकर लगान वसूली करना, इनका क्या है? भूमि की पैमाइश कराकर लगान वसूली करना है। परंपरागत लगान अधिकारियों से, से लगान वसूल करने का अधिकार छीना। जो परंपरागत जो लगान वसूल को वसूल कर रहे थे उनसे अधिकार छीन लिया और सारे विशेष अधिकार समाप्त कर दिए गए। इनकी भूमि से भी कर लेना प्रारंभ कर लिया। इनकी जो भूमि थी उनमें से भी कर लेना आरंभ कर दिया था। अब देखिए नेक्स्ट देखते हैं, उन सभी व्यक्तियों से भी इन्होंने भूमि छीन लिया है जिनको राज द्वारा प्रदान की गई संपत्ति दी गई है, इनाम दिया गया है, इंद्रात दी गई और पेंशन के रूप में भूमि दी गई थी, इन सबसे ये भूमि छीन लिए हैं। और और क्या, और धर्मार्थ द्वारा प्राप्त हुई भूमि के रूप में भी इन्होंने छीन लिया है। यानी कहने का मतलब है कि ये इन सबसे भूमि को छीन लिया है और परिणाम स्वरूप खालिसा भूमि में वृद्धि हुई है, खालिसा भूमि में वृद्धि हुई है। तो जिन्हें वह मिल्क तथा वक्फ आदि के रूप में प्राप्त थी, सबसे ये भूमि छीन लिए हैं। ये कौन है? अलाउद्दीन खिलजी के बारे में हम लोग बात कर रहे थे। अब देखिए अलाउद्दीन खिलजी ने चार अध्यादेश लगाए हुए थे। प्रथम क्या है? उपहार, पेंशन, दान में प्रदान, प्रदान की गई भूमि संबंधित व्यक्तियों से वापस ले लेना, सरकारी अधिकारियों को सभी व्यक्तियों से आधिकारिक कर लेने का आदेश दे दिया गया है। जो सरकारी अधिकारियों हैं, सर, जो सरकारी अधिकारियों को सभी व्यक्तियों से आधिकारिक कर लेने का आदेश दिया गया है। दूसरा क्या किया गया है? गुप्तचर विभाग का संगठन किया गया है। तीसरा इन्होंने क्या किया अध्यादेश? मादक पदार्थों, मादक पदार्थों यानी कि मादक द्रव्यों, इसमें शराब, भांग आदि के प्रयोग तथा जुआ खेलने पर पाबंदी लगा दी गई है। चौथा क्या है? सरदारों एवं अमीरों की दावतों, विवाह संबंधों पर प्रतिबंध इन्होंने लगा दिया है। तो ये जो, जो चार अध्यादेश है पूछा जाता है। पहला क्या है? मतलब जिन, जिन्होंने राज्य, राज ने पहले जो भी दान दी गई थी, पेंशन दिया जाता था, तो उन सबसे ये भूमि वापस ले लिए हैं। और सभी अधिकारी, सरकारी अधिकारियों को सभी व्यक्तियों से आधिकारिक कर लेने का आदेश दिया है और गुप्तचर विभाग का संगठन किया है और मादक द्रव्यों का प्रयोग जुआ खेलने पर पाबंदी लगा दिया गया है। सरदारों एवं अमीरों की दावतों, विवाह संबंधों पर भी इन्होंने प्रतिबंध लगा दिया गया है।
देखिए बाजार नियंत्रण, मूल नियंत्रण इन्होंने क्या किया है? सहना ए मंडी मलिक कबूल की नियुक्ति की गई है। सहना ए मंडी मलिक कबूल की नियुक्ति की गई। सहना बाजार का अधीक्षक समस्त व्यापारियों पर नियंत्रण किया गया है। सफलता के लिए कुशल कर्मचारी नियुक्त किए गए हैं। अब महत्वपूर्ण कर क्या है? घरी कर, घरी कर यानी घर एवं झोपड़ी पर कर लगाने वाला, और एक चराई कर, दुधाऊ पशुओं पर भी ये चराई कर लगा दिया गया है। तो ये थे हमारे कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। अब और देखते हैं हम, देखिए धर्म पर, धर्म पर राज्य का नियंत्रण स्थापित करना, उलेमा वर्ग के प्रभाव से मुक्त कर देना। उपाधि क्या है? सिकंदर ए सानी द्वितीय सिकंदर की। प्रसिद्ध सेनापति कौन है? जफर खां। मंगोलों के विरुद्ध लड़ते हुए मृत्यु हो गई है। जफर खां की ये मंगोलों के विरुद्ध लड़ते हुए मृत्यु हो गई है। दीवान ए मुस्त खराज की भी स्थापना की है। मुख्य उद्देश्य क्या है? एक तो एक शक्तिशाली और निरंकुश राज्य की स्थापना करना। और नेक्स्ट देखते हैं, भूमि की पैमाइश के आधार पर लगान वसूली करना, उपज का 50% भूमि कर यानी खराज जिसको बोलते हैं, और उपज का वास्तविक आय पर राजस्व निश्चित करने वाला भारत का प्रथम मुस्लिम शासक थे। अब आइए हम देखते हैं मलिक गफूर के बारे में। मलिक कफूर के बारे में हम लोग जानते हैं। ये जो है अलाउद्दीन की गुजरात विजय के दौरान इनको प्राप्त हुआ है। इनको अन्य नाम क्या बोलते हैं? हजार दिनारी, हजार दिनारी मलिक कफूर को। अब देखिए महत्वपूर्ण इनके अभियान क्या है। उत्तरी अभियान पूछा जाता है कि ये अलाउद्दीन के महत्वपूर्ण अभियान कौन-कौन से हैं। उत्तरी अभि उत्तरी अभियान में गुजरात विजय अभियान उलूग खां तथा नुसरत खां को नेतृत्व किया गया है। रणथंभौर, देखिए रणथंभौर, रणथंभौर, मालवा, चित्तौड़, धार, मांडू, उज्जैन, मारवाड़ तथा चंदेरी पर विजय प्राप्त किया है। और दक्षिणी अभियान देखिए क्या है इनका, दक्षिण भारत पर आक्रमण करने वाला पहला सुल्तान है कौन है? ए, कौन है ये? अलाउद्दीन खिलजी। मलिक काफूर के नेतृत्व में अभियान भेजा, वारंगल, देवगिरी, होयसाल क्षेत्रों को नियंत्रण में लिया। रामेश्वर में मस्जिद का निर्माण किया, रामेश्वर में मस्जिद का निर्माण किया। तो ये थे उत्तरी अभिमा अभियान और दक्षिणी अभियान। उत्तरी में कौन में क्या क्या जीत क्या क्या जीते? रणथंभौर, मालवा, चित्तौड़, धार, मांडू, उज्जैन, मारवाड़ तथा चंदेरी पर विजय प्राप्त की। और दक्षिण में वारंगल, देवगिरी, होयसाल में, ठीक है। अब देखें मलिक मोहम्मद जायसी, मलिक मोहम्मद जायसी इन्होंने इन्होंने पद्मावत पद्मावत की रचना की थी। इन्होंने पद्मावत की रचना की थी। रानी पद्मिनी के जौहर कथा का वर्णन किया है। रानी पद्मिनी राजा रतन सिंह जो चित्तौड़ की पत्नी थी, अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ पर कब्जा कर लिया गया है। आपने वो मूवी तो देखी होगी ना, तो उसमें ये दिखाया गया तो मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत की रचना की है और रानी पद्मवती के जौहर कथा का वर्णन किया गया है। और रानी जो पद्मवती थी वो राजा रतन सिंह जो है चित्तौड़ के शासक थे, उनकी ये पत्नी थी और अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ पर कब्जा कर लिया है। अब हम अब हम देखते हैं कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी। इन्होंने स्वयं को खलीफा घोषित किया है, खलीफा घोषित किया है। इनकी उपाधियाँ क्या थी? अल इमाम, उल इमाम, खलीफतुल्लाह, इनकी उपाधियाँ थी। ये कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी। अब देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण तथ्य ये देखते हैं। तेरह सौ छः ईस्वी के बाद अलाउद्दीन खिलजी के समय दिल्ली सल्तनत एवं मंगोलिया के बीच सीमा कौन सी थी? रावी नदी थी। दिल्ली सल्तनत और मंगोलियों के बीच, बीच जो सीमा थी वो रावी नदी थी। जलालुद्दीन खिलजी ने अपना राज्याभिषेक कहाँ करवाया था? अपूर्ण किलुखरी किलुगढ़ी महल में करवाया था। भूमि कर को उत्पादन के 50 प्रतिशत तक निर्धारित करने वाले सुल्तान कौन थे बताइए? अलाउद्दीन खिलजी थे हैं और मोहम्मद बिन तुग-, तुगलक थे। ये भूमि कर को उत्पादन के 50 प्रतिशत तक निर्धारित करने वाले सुल्तान थे। रामचंद्र देव ये देवगिरी का शासक था, मलिक काफूर से पराजित पराजित हुआ था। राय रायन की उपाधि अलाउद्दीन द्वारा इनको दिया गया था। राय रायन की उपाधि अलाउद्दीन रा द्वारा प्रदान किया गया था रामदेव चंद्र को। अब हम देखेंगे नसरुद्दीन खुसरो शाह के बारे में, तो थोड़ा देख लीजिए इन्होंने क्या कहा है। विरोधियों द्वारा दिया गया नारा क्या दिया गया है कि इस्लाम जो ये इस्लाम के शत्रु थे, कहते हैं कि इस्लाम खतरे में है। विरोधियों, विरोधियों द्वारा दिया गया हाँ नारा है। इनके जो विरोधियों ने नारा क्या दिया है कि इस्लाम खतरे में है, ये इस्लाम का शत्रु है। इनका जो शासनकाल है पंद्रह अप्रैल से सात सितंबर तीन सौ बीस तक इनका शासनकाल तक चला। ये धर्मांतरित सुल्तान है, यानी कि हिंदू से ये मुसलमान बन गए हैं। क्या है? हिंदू से ये मुसलमान बन गए हैं। इनको जो उपाधि मिली है पैगंबर का सेनापति। तो इसमें आपको कुछ भी ध्यान में रखना जरूरत नहीं है, इसमें बस आपको ध्यान में यही रखना है कि वो कौन सा सुल्तान है जो हिंदू से मुसलमान बना है, तो वो है नसरुद्दीन खुसरो शाह। अब हम देखते हैं कुछ और तथ्य देखते हैं। अलाउद्दीन के प्रसिद्ध सेनापति जफर खां की मृत्यु हुई है। किससे? अभी हमने देखा था मंगोलों से लड़ते हुए हुई थी। सुलेमान और रानी सैबा के प्रेम प्रसंग का उल्लेख अपने ग्रंथ में किसने किया है? अमीर खुसरो ने किया है। किलोखरी यानी किलू गढ़ी के महल का निर्माता कौन था? कैकुबाद था। गढ़ मुक्तेश्वर की मस्जिद की दीवारों पर अपने शिलालेख में स्वयं को खलीफा का सहायक किसने कहा है? बलबन ने कहा है। जो गढ़ मुक्तेश्वर की मस्जिद की दीवारों पर इन्होंने अपने शिलालेख में स्वयं को खलीफा का सहायक कहा है। किसने कहा है? बलबन ने कहा है। बलबन के काल सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में बंगाल में हुए एकमात्र विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तुगरिल खान, यानी बंगाल का जो सूबेदार ने इसने नेतृत्व किया था। अब देखेंगे गोल गुम्बद, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो गोल गुम्बद के बारे में आइए जानते हैं हम लोग। बीजापुर के महमूद आदिल शाह द्वितीय का ये मकबरा है। बीजापुर के मोहम्मद आदिल शाह द्वितीय का मकबरा है। भारत के विशालतम ऐतिहासिक भवनों में ये शामिल है, गोल गुम्बद है। विश्व के विशालतम गुम्बदों में से एक है। बाह भाग यानी बाहरी भाग प्याले की भांति है। प्रत्येक कोनों पर कंगूरों की व्यवस्था है। ये गोल गुम्बद के बारे में है। अब आते हैं तुगलक वंश। देखिए हमने गुलाम वंश के बारे में पढ़ लिया, खिलजी वंश के बारे में पढ़ लिया, अब हम पढ़ेंगे तुगलक वंश के बारे में, जो स्टार्ट होता है 1312 से 1412 ईस्वी तक तुगलक वंश। इसके, इसका जो संस्थापक है कौन है? गयासुद्दीन तुगलक। कौन है? गयासुद्दीन तुगलक है। आइए हम देखते हैं जो ये तुगलक वंश के संस्थापक हैं। अलाउद्दीन खिलजी द्वारा उत्तर पश्चिम सीमाओं का प्रधान रक्षक इनको नियुक्त किया गया है। इनको जो उपाधि मिली है गाजी मलिक, पूछा जाता है कि गाजी मलिक की उपाधि से कौन है, कौन है सुशोभित है, तो गयासुद्दीन तुगलक है। इनके जो माता है हिंदू जाट है, जो पिता है करौना तुर्क हैं, ये बलबन का दास हैं। दीपालपुर का राज्यपाल इनको नियुक्त किया गया है अलाउद्दीन के समय। अब आइए हम देखते हैं इनका सैन्य कार्य। इनका सैन्य कार्य ये मंगोल आक्रमण से रक्षा किए थे। मलिक उल गाजी की उपाधि इनको मिली थी। किसकी मिली थी? मलिक उल गाजी की उपाधि इनको मिले थे। इन्होंने खुसरू शाह से दिल्ली छीना, 1320 ईस्वी में सुल्तान बना। अन्य नाम क्या है? गाजी बेग है, वह तुगलक, गाजी तुगलक है, इनका अन्य नाम है। अब हम देखेंगे इनका जो राजस्व प्रशासन लगान का उपज का एक बटे पाँच से एक बटे तीन भाग कर दिया गया है। अकाल के समय भूमि कर इन्होंने माफ कर दिया गया, यानी कि बहुत अच्छा काम किया है। राजस्व वसूली में सरकारी कर्मचारियों को हिस्से की जगह कर मुक्त जागीरें प्रदान की है। जो राजस्व वसूली में सरकारी कर्मचारियों को हिस्से की जगह पे इन्होंने क्या दिया है? कर मुक्त जागीरें प्रदान की गई। नस्ल तथा बटाई प्रथा का भी प्रचलन इन्होंने कराया है। कौन कौन कराया है? ये गयासुद्दीन तुगलक। अब कौन आते हैं? मोहम्मद बिन तुगलक। इन्होंने स्थापना की है दीवान ए अमीर ए कोही की स्थापना किसने की है? आपसे पूछा जाता है एग्जाम में, तो दीवान ए अमीर ए कोही की स्थापना मोहम्मद बिन तुगलक ने की थी। कृषि की उन्नति के लिए एक नया विभाग भी इन्होंने बनाया है। इनका जो मुख्य कार्य क्या है? कृषकों को प्रत्यक्ष सहायता करना, आधिकारिक भूमि को कृषि कार्यों के अधीन लाना। और देखिए क्या है, इन, इन्होंने राजधानी परिवर्तन की गई थी, परिवर्तन किया था। दिल्ली से दौलताबाद देवगिरी में पूछा जाता है कि कौन सा राजा है जो राजधानी परिवर्तन की थी दिल्ली से दौलताबाद, वो है मोहम्मद बिन तुगलक। सबसे महत्वपूर्ण प्रयोगों में से एक है। इब्न बतूता का कथन क्या है? राजधानी परिवर्तन का उद्देश्य दिल्ली के निवासियों को दंड देना था। इब्न बतूता क्या कहते हैं कि जो राजधानी परिवर्तन करने का इनका उद्देश्य क्या है, जो दिल्ली के निवासियों को दंड देना था। ए के निजामी के अनुसार देवगिरी का नाम दौलताबाद रखा गया है। क्या रखा गया? देवगिरी का नाम दौलताबाद रखा गया। अब आइए और देखते हैं। हिंदू के त्योहारों होली में भाग लेने वाला प्रथम सुल्तान था जो मोहम्मद बिन तुगलक था। ये हिंदी के वो सॉरी हिंदुओं के त्योहारों यानी जो होली मनाया जाता है उसमें ये प्रथम सुल्तान था जो भाग लेते थे। गैर तुर्कों और भारतीय मुसलमानों को भी सरकारी पदों पर भी नियुक्त किया। बरनी जो है ये कटु आलोचक हैं। बरनी क्या कहते हैं कि गैर तुर्कों तथा भारतीय मुसलमानों को भी सरकारी पदों पर नियुक्त किया। बरनी कौन है? कटु आलोचक थे। और देखिए मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु पर बदायूनी ने क्या कहा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये है, आपको ध्यान में रखना। बदायूं ने क्या कहा है? सुल्तान को उसकी प्रजा से और प्रजा को अपने सुल्तान से मुक्ति मिली। क्या कहा इनकी मृत्यु पर? कि सुल्तान को उसकी प्रजा से और प्रजा को अपने सुल्तान से मुक्ति मिली है, इनकी मृत्यु पर कहा है। दिल्ली सल्तनत के सभी सुल्तानों में सर्वाधिक ये विद्वान और शिक्षित था। क्या था? सर्वाधिक विद्वान एवं शिक्षित था मोहम्मद बिन तुगलक। अब देखिए इन्होंने सिक्कों पर उत्कीर्ण शब्द क्या किए हैं? अल सुल्तान जिल्ली अल्लाह, यानी कि सुल्तान जो है ये ईश्वर की छाया है। सुल्तान जो वो ईश्वर है वो सुल्तान का समर्थक है। ये सिक्कों पर उत्कीर्ण शब्द ये लिखा है कि अल सुल्तान जिल्ली अल्लाह, सुल्तान ईश्वर की छाया, ईश्वर सुल्तान का समर्थक है। स्वर्ण सिक्के इन्होंने दिनार, स्वर्ण सिक्के जिनको बोलते दिनार, इब्न बतूता के अनुसार स्वर्ण सिक्के भी चलाए हैं जिन्हें दिनार बोलते हैं। बर्नी के अनुसार पांच मुख्य योजनाएं, देखिए जो बरनी है, बरनी है ये बहुत कटु आलोचक थे, तो इनके अनुसार पांच मुख्य योजनाएं कौन कौन सी आइए देखते हैं। इन्होंने क्या किया है मोहम्मद बिन तुगलक ने दोआब में कर वृद्धि की गई है, पूछा जाता है मोस्ट इंपॉर्टेंट है। दौलताबाद राजधानी घोषित कर दी गई है। सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किसने किया है? सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन पूछा जाता है तो आप किसने किया है? मोहम्मद बिन तुगलक ने किया है। खुरासान पर आक्रमण भी किया है, कराची अभियान भी किए हैं। ये पांच मुख्य इनकी योजनाएं थी। अब हम देखेंगे फिरोज शाह तुगलक के बारे में। किनके बारे में? फिरोज शाह तुगलक के बारे में मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए इसमें जो मैंने बताया मोहम्मद बिन तुगलक ने, आपको याद क्या रखना है? एक तो इनको ये याद रखना है कि राजधानी परिवर्तन किया था दिल्ली से दौलताबाद, और अमीर और दीवान ए अमीर ए कोही की स्थापना की है। ये किसके लिए है? ये कृषि की उन्नति के लिए एक नया विभाग है, ठीक है। और ये के निजामी के अनुसार ये भी रखना और इब्न बतूता का भी कथन याद रखना है। और यहाँ पे भी आपको ये याद रखना है कि होली में भाग लेते थे ये, और इनकी मृत्यु पर बदायूनी ने, बदायूनी ने क्या कहा है। और दिल्ली सल्तनत में सबसे सभी सुल्तानों में सर्वाधिक विद्वान एवं शिक्षित सुल्तान थे। स्वर्ण सिक्के भी चलाए जिनको दिनार बोलते हैं। बन्नी के अनुसार पांच प्रमुख योजनाएं इनकी, मतलब इसमें जो भी दिया है ना मोस्ट इंपॉर्टेंट तथ्य ही दिया हुआ है, ठीक है। अब हम देखते हैं फिरोज शाह तुगलक के बारे में। देखिए फिरोज शाह तुगलक हैं, आइए देखते हैं इनके बारे में हम लोग। देखिए इनके बारे में सबसे पूछा जाता है कि दीवान ए खैरात का निर्माण किसने कराया? तो जो है दीवान ए खैरात का निर्माण फिरोज शाह तुगलक ने कराया है। ये है क्या? गरीब मुस्लिम अनाथ एवं विधवा स्त्रियों की आर्थिक सहायता करना, गरीब मुसलमान लड़कियों के विवाह की भी व्यवस्था करना, राज्य के खर्च पर हज की व्यवस्था करना, यानी कि दीवान ए खैरात की भी इन्होंने स्थापना की है। नेक्स्ट क्या है, पूछा जाता है कि दीवान ए खैरात है क्या? दीवान ए बंदगान ये भी क्या है? दासों से जुड़े मुद्दों हेतु एक पृथक विभाग है। इसका प्रमुख कौन होता था? वकील ए दर होता था।
अब देखिए, इन्होंने ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाया। पूछा जाता पूछा जाता है कि ब्राह्मणों पर जजिया कर किसने लगाया, तो फिरोज शाह तुगलक ने लगाया है। दिल्ली के समीप 1200 नए फलों के बाग भी लगवाए हैं। अशोक के दो स्तंभ मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अशोक के दो स्तंभों को मेरठ एवं टोपरा, जो वर्तमान हरियाणा का यमुनानगर जिला से दिल्ली इन्होंने लाया है। यानी कि जो अशोक के जो स्तंभ को मेरठ एवं टोपरा से दिल्ली भी यही लाए हैं, फिरोज शाह तुगलक द्वारा लाया गया है। हक, हक ए सर्व ये है क्या? जो हक ए सर्व है ये सिंचाई कर है, ये लगाने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान। पूछा जाता है कि, पूछ लिया जाता है कि हक ए सर्व है क्या, तो ये सिंचाई कर है। शाही नहरों का पानी प्रयोग करने पर अधिरोपित होता था। फिरोज शाह द्वारा आरोपित एकमात्र गैर इस्लामिक कर है। क्या है? ये गैर इस्लामिक कर है, सिंचाई कर है। अब देखिए इनकी जो आत्मकथा है फुतुहात ए फिरोज शाही, ये फिरोज शाह तुगलक की आत्मकथा है। क्या है? फुतुहात ए फिरोज शाही, फिरोज शाह तुगलक की आत्मकथा है। देखिए इन्होंने बंगाल अभि-, अभियान भी किया, किया है। प्रथम अभियान के समय शासक कौन थे? हाजी इलियास थे। पंडुआ का नया नाम फिरोजाबाद रखा गया है। इकदला का नया नाम आजादपुर रखा है। इकदला का नया नाम आजादपुर भी रखा है ये बंगाल अभियान के दौरान। इन्होंने पांच बड़ी नहरों का भी निर्माण करवाया, पांच बड़ी नहरों का भी निर्माण करवाया है, ध्यान रखिएगा। अब और देखिए इन्होंने अनुवाद विभाग का भी स्थापना की है, संस्कृत ग्रंथों का फारसी में भी अनुवाद कराया है, रोजगार विभाग की भी स्थापना की है, नियुक्ति के लिए रोजगार दफ्तर की नियुक्ति की है, गुण एवं योग्यता की पूरी जांच पड़ताल, आधिकारिक लोगों को रोजगार का देने का प्रयास किया है। दारुल सफा पूछा जाता है, दारुल सफा क्या है? ये एक खैराती अस्पत-, अस्पताल है। दारुल सफा की स्थापना की है। कुशल हकीमों के भी उसमें उपलब्धता की है। लोक निर्माण कार्य शोहरत ए आम, लगभग 300 नवीन नगरों का भी निर्माण किया है। इसमें स्थापित प्रमुख नगर कौन कौन से याद रखिएगा, फतेहाबाद है, हिसार है, फिरोजपुर है, जौनपुर है, फिरोजाबाद है। पूछ लिया जाता है फिरोजाबाद का निर्माण किसने करवाया है, तो फिर फिरोज शाह तुगलक ने। फिरोजाबाद, फिरोजपुर, जौनपुर, हिसार, फतेहाबाद। मुख्य वास्तु कौन कौन है? मलिक गाजी सहना मुख्य, अ, वास्तुकार हैं। तो ये थे फिरोज शाह तुगलक के बारे में। अब आइए और देखते हैं नसरुद्दीन महमूद शाह के बारे में। जो नसरुद्दीन महमूद शाह हैं ये तुगलक वंश के अंतिम शासक हैं। ख्वाजा जहां द्वारा जौनपुर के स्वतंत्र राज्य की स्थापना की है। पंजाब का सूबेदार खिज्र खां का स्वतंत्र किया है। नुसरत शाह को भी इन्होंने चुनौती दी है। तैमूर का भारत पर आक्रमण इन्हीं के समय हुआ है। जहांपनाह की सल्तनत दिल्ली से पालम तक, इसके बारे में प्रसिद्ध कथन क्या है? मृत्यु के साथ ही तुगलक वंश का, इन्हीं की मृत्यु के साथ ही तुगलक वंश का अंत हो गया।
जहाँ पनाह किनकी, इनकी प्रसिद्ध कथन का क्या था? जहाँ पनाह की सल्तनत दिल्ली से पालम तक, इनका प्रसिद्ध कथन है इनके बारे में। अब देखते हैं हम महत्वपूर्ण तथ्य है। तेरह सौ अट्ठानवे पूछा जाता है कि तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में तैमूर के आक्रमण के परिणाम स्वरूप तुगलक वंश मृतप्राय हो गया। फिर चौदह सौ तेरह ईस्वी में सरदारों द्वारा दौलत खां का दिल्ली के सुल्तान के रूप में चयन किया। फिर दिल्ली सुल्तान में कौन आता है? दौलत खां आता है। फिर खिज्र खां आता है। दिल्ली के शासक दौलत खां पर विजय प्राप्त की। तैमूर द्वारा सूबेदार नियुक्त किया गया। चौदह से चौदह ईस्वी में दिल्ली पर अधिकार कर लिया गया। फिर सैयद वंश का स्थापना की गई है। नहीं, सैयद वंश के संस्थापक कौन है? खिज्र खां। इनकी मृत्यु बाद कौन आता है? खिज्र खां आते हैं, सैयद, सैयद वंश के संस्थापक। इब्न बतूता, इनके बारे में जानते हैं। पूछा जाता है कि इब्न बतूता किस देश के यात्री हैं? तो ये है मोरक्को मूल के अफ्रीकी यात्री, मोरक्को मूल के अफ्रीकी यात्री हैं इब्न बतूता। मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में ये भारत आए थे। कब आए थे? मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में। सुल्तान द्वारा दिल्ली का काजी इनको नियुक्त किया गया है। सुल्तान ने राजदूत बनाकर इनको चीन भेजा है इब्न बतूता को। इनकी किताब, इन्होंने इनकी रचना क्या है? किताब उल रिहला की इन्होंने रचना की, इंपॉर्टेंट है। सल्तनत काल में डाक व्यवस्था का विस्तृत विवरण दिया है। अब देखते हैं सैयद वंश, खिज्र खां, जो कि हमने बताया है कि इनकी मृत्यु के बाद नसीरुद्दीन महमूद शाह की मृत्यु के बाद क्या आता है? सैयद वंश, जो खिज्र खां। सुल्तान की उपाधि धारण नहीं की, रैयत आला की उपाधि धारण की, तैमूर द्वारा प्रदान किया गया। खुतबे में शाहरुख का नाम लिखवाया इन्होंने। तैमूर ने खिज्र खां को लाहौर, मुल्तान तथा दीपालपुर की सूबेदारी सौंपी। सिक्कों पर तुगलक शासकों के नाम का भी अंकन किया है। अब देखते हैं मुबारक शाह, खिज्र खां के बाद गद्दी पर बैठा मुबारक शाह, इन्होंने स्वयं को सुल्तान घोषित किया। देखिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इतना जानिए इसके बाद कौन आया, कौन आया, सैयद वंश के संस्थापक कौन थे? खिज्र खां थे। ठीक है, यमुना के किनारे मुबारक शाह, यमुना के किनारे मुबारकाबाद बसाया। किसने बसाया? मुबारकाबाद शहर किसने बसाया? मुबारक शाह। स्रोत कहाँ से हमें मिला है? यहया बिन अहमद सरहिंदी की पुस्तक तारीख ए मुबारक शाही में, यमुना के किनारे। मेवात, कटिहार तथा गंगा दोआब क्षेत्र में अभियान किया। अब बस ऐसे पढ़ लीजिए, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। अब आइए मोहम्मद शाह, अब आइए ये था मुबारक शाह, अब आइए मोहम्मद शाह। इसके समय दिल्ली सल्तनत बहुत छोटे क्षेत्र तक सीमित हो गया। सैयद वंश का पतन इसके समय से ही प्रारंभ हो गया। बहलोल लोदी का पुत्र इसको कहा गया। क्या है? बहलोल लोदी को पुत्र कहा है। अब देखिए अलाउद्दीन आलम शाह, ये मोहम्मद शाह का पुत्र था। किसका पुत्र था? मोहम्मद शाह का पुत्र था। ये सैयद वंश का अंतिम शासन आपसे पूछा जाता है कि सैयद वंश का, हाँ, सैयद वंश का अंतिम शासक कौन है? तो अलाउद्दीन आलम शाह है। इसके वजीर हामिद खान ने दिल्ली पर कब्जे के लिए बहलोल लोदी को निमंत्रण दिया कि बहलोल लोदी को इन्होंने निमंत्रण किया। इसके जो वजीर है हामिद खान ने दिल्ली पर कब्जे के लिए बहलोल लोदी को आमंत्रण किया। अंतिम समय जो इसका व्यतीत हुआ बदायूं में, अंतिम समय में इसने व्यतीत किया। ये कौन है, इसके बारे में जान रहे थे? आलम शाह।
अब क्या आता है, लोदी वंश पूछा जाता है। लोदी वंश कब से कब तक चलता है? तो चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी तक लोदी वंश चलता है। इसके शासनकाल कौन कौन से हैं? बहलोल लोदी जो कि जो कि पंद्रह सौ चौदह सौ इक्यावन से से चौदह सौ नवासी ईस्वी तक होता है इनका। फिर सिकंदर लोदी आते हैं, फिर कौन आते हैं? इब्राहिम लोदी आते हैं। देखिए आइए देखते हैं बहलोल लोदी के बारे में। देखिए चौदह सौ इक्यावन ईस्वी में लोदी वंश की स्थापना की है। इनका अन्य नाम क्या है? बहलोल शाह गाजी। जौनपुर सबसे महत्वपूर्ण इनकी विजय थी। हुसैन शाह सरकी को हराया था। बहलोल सिक्कों बहलोली सिक्कों का भी प्रचलन कराया था। उत्तर भारत में अकबर के शासन से पूर्व विनिमय का मुख्य साधन था। उत्तर बहलोली सिक्कों का भी प्रचलन कराया था। मृत्यु से पहले तीसरे पुत्र निजाम खां सिकंदर शाह लोदी को अपना उत्तराधिकारी नियुक्त किया। दिल्ली सल्तनत में सबसे लंबा शासनकाल किसका था? तो दिल्ली सल्तनत में सबसे लंबा शासनकाल जो था ये ये किसका था? लोदी वंश का था। फरिश्ता के अनुसार दो बार राज्य अभिषेक किया। फरिश्ता के अनुसार दो बार इनको राज्य अभिषेक हुआ। अब आते हैं सिकंदर शाह लोदी के बारे में। सत्रह जुलाई चौदह सौ नवासी ईस्वी में को सुल्तान बने। लोदी वंश के महानतम शासक थे। 1504 ईस्वी में पूछा जाता है कि आगरा शहर की स्थापना कब हुई है, तो 1504 ईस्वी में। नाप का पैमाना गज सिकंदरी का आरंभ किसने किया? सिकंदर लोदी ने ही किया है, सिकंदर शाह लोदी ने किया है। फरहंगे सिकंदरी आयुर्वेदिक ग्रंथ का फारसी में अनुवाद किया गया है। लज्जत ए सिकंदर शाही संगीत शास्त्र का ग्रंथ है। शहनाई सुनने के ये शौकीन थे। गुलरुखी उपनाम से कविता लेखन किए। अनाजों से चुंगी एवं जाकात को समाप्त कर दिया गया। उत्कृष्ट गुप्तचर व्यवस्था की भी व्यवस्था की गई है। बहराइच में सैयद सलार महसूद गाजी की दरगाह पर होने वाले उत्सव पर इन्होंने रोक लगा दिया गया। बहराइच में सैयद सलार महसूद गाजी की दरगाह पर होने वाले उत्सव पर भी इन्होंने रोक लगा दिया गया है। अब आते हैं कौन है? इब्राहिम लोदी। ये कब आए? ये पंद्रह सौ अठारह ईस्वी में आए। रहा महाराणा सांगा से खतौली का युद्ध हुआ जिसमें इब्राहिम लोदी परास्त किया गया। अब देखिए देखिए फरिश्ता का कथन क्या है? इब्राहिम लोदी मृत्यु पर्यंत लड़ा और एक सैनिक की भांति मारा गया। नियामत उल्लाह नामत उल्लाह के अनुसार सुल्तान इब्राहिम के अतिरिक्त दिल्ली सल्तनत का कोई अन्य सुल्तान युद्ध भूमि में नहीं मारा गया। आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि ऐसा कौन सा सुल्तान है जो युद्ध भूमि में मारा गया है, तो वो है इब्राहिम लोदी। कब मारा गया है? पानीपत के प्रथम युद्ध में। देखिए जो पानीपत का जो प्रथम युद्ध हुआ होता है इक्कीस अप्रैल इक्कीस अप्रैल अप्रैल उन पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में होता है। किसके बीच में? बाबर, इब्राहिम लोदी और बाबर में, बाबर के बीच होता है, जिसमें इब्राहिम लोदी की पराजय होती है और इनकी मृत्यु हो जाती है वहीं पे युद्ध भूमि में। ठीक है, अब आते हैं हम लोग, तो ये था हमारा अभी तक का क्या था, ये हमारे थे दिल्ली सल्तनत चल रहा था। ठीक है, तो इसी के साथ हमारा ये दिल्ली सल्तनत समाप्त हो जाता है इब्राहिम लोदी के बाद।
और प्रारंभ हो जाता है मुगल वंश। लेकिन आइए सबसे पहले हम देखते हैं दिल्ली सल्तनत के कुछ और मिसलेनियस पॉइंट। विभिन्न प्रशासनिक विभाग कौन से थे? देखिए, दीवान ए मुस्त खराज ये राजस्व विभाग से संबंधित थे। दीवान ए रियासत बाजार नियंत्रण विभाग से संबंधित थे। दीवान ए अमीर ए कोही कृषि विभाग से, दीवान ए खैरात दान विभाग से, दीवान ए बंदगान दास विभाग से, दीवान ए बंदगान दास विभाग से, दीवान ए खैरात दान विभाग से, दीवान ए अमीर ए कोही कृषि विभाग से। ये पूछा जाता है टर्म किससे संबंधित है? दीवान ए रियासत बाजार नियंत्रण विभाग से, दीवान ए मुफ्त खराज राजस्व विभाग से। अब आइए देखते हैं सैन्य संगठन दशमलव प्रणाली पर आधारित। दस सिपाहियों की टुकड़ी का प्रधान सर खेल कहलाता है। दस सर खेल क्या है? एक सिप सिपहलाकार सिपाह सलार क्या है? दस दस सर खेल क्या है? एक सिपाह सलार। दस सिपाह सलार क्या है? एक अमीर। दस अमीर क्या है? एक मलिक। दस मलिक क्या है? एक खान। सेना का मुख्य सेनापति कौन होता है? सुल्तान होता है। अब आइए हम देखते हैं सल्तनतकालीन मुद्रा। देखिए, हमने देखा था कि इल्तुतमिश ने दो मुद्राएं जारी की थी, एक था चांदी के जिनको बोलते हैं टंका, और जीतल जो कि तांबा के थे। ये जारी करता इल्तुतमिश थे। तो ये भी पूछा जाता है कि टंका एवं जीतल का अनुपात क्या थे? एक एक बटे अड़तालीस इनका अनुपात था। सर्वप्रथम बगदाद के अंतिम खलीफा अल मुस्तसीम का नाम अंकित है अलाउद्दीन मसूद शाह के सिक्कों पर। टंक ए सिहा जारी करता हुआ कौन है? मोहम्मद बिन तुगलक हैं। अद्धा एवं बिख कौन जारी किया? अद्धा एवं बिख फिरोज शाह तुगलक ने। ठीक है, याद रखिएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं कर निर्धारण। फिरोज तुगलक ने कुरान के नियमानुसार कर निर्धारण किया है। चार कर लगाने की अनुमति दी है। याद रखिएगा, फिरोज शाह तुगलक ने चार कर कौन कौन से लगाए हैं? खराज, जजिया, खुम्स, लूट का धन, जकात। क्या है? खराज, जजिया, खुम्स और जकात, ये चार कर हैं। किसके द्वारा द्वारा है? ये फिरोज शाह तुगलक द्वारा है। अब देखते हैं और सिकंदर लोदी ने गड़े हुए खजानों में से कोई हिस्सा नहीं लिया। शासन की सबसे छोटी इकाई क्या है? ग्राम, याद रखिएगा। ग्राम आधार पर भू राजस्व का सर्वोच्च अधिकारी कौन होता था? ग्राम आधार पर चौधरी होता था। अब और देखते हैं विजारत इस्लामी कानून में मान्यता थी। एक संस्था के रूप में अपनाने की प्रेरणा प्रेरणा अब्बासी खलीफाओं ने फारस से ली थी। प्रथम वजीर कौन है? अब्बास फजल बिन मोहम्मद महमूद गजनवी के शासन काल में। राजस्व विभाग का प्रधान कौन होता था? वजीर। आपसे पूछा जाता है वजीर क्या है, तो राजस्व विभाग का प्रधान है। विजारत का स्वर्णकाल तुगलक काल फिरोज शाह तुगलक के समय समय किसमें था? चरमोत्कर्ष में था। बीजा।
अब आइए देखते हैं दिल्ली सल्तनत की शासन व्यवस्था। दिल्ली सल्तनत की शासन व्यवस्था क्या है, विभिन्न प्रशासनिक विभाग के बारे में आइए देखते हैं। न्यायिक प्रशासन, सुल्तान, जो सुल्तान है वो सर्वोच्च न्यायिक अधिकारी होता है। काजी, काजी क्या होता है, मुख्य न्यायिक अधिकारी है। आइए देखते हैं सैन्य प्रशासन, सुल्तान जो है सेना का सर्वोच्च अधिकारी है। सेना का विभाजन सवार एक कल्ब केंद्रीय सेना है, हस्म अतराफ ये प्रांतीय सेना है। अब आइए हम देखते हैं इक्ता व्यवस्था। देखिए इक-, ये जो इक्ता व्यवस्था है ये इल्तुतमिश के समय ये सुव्यवस्थित हुआ है। प्रथम इक्ता जो है मोहम्मद गोरी द्वारा, मोहम्मद गोरी द्वारा कुतुबुद्दीन ऐबक को प्रदान किया गया है। यानी कहने का मतलब ये है कि इक्ता जो व्यवस्था है वो इल्तुतमिश के समय से ये सुव्यवस्थित हुआ है और प्रथम जो इक्ता है मोहम्मद गोरी द्वारा कुतुबुद्दीन ऐबक को प्रदान किया गया है। फवाजिल क्या होता है, पूछा गया एक बार, फवाजिल क्या होता है? इक्ता से प्राप्त अतिरिक्त आय जो सरकारी खजाने में जमा की जाती थी उसको बोलते हैं फवाजिल। राज्यों को इक्ताओं में बांटा गया था जिसका प्रमुख इक्तेदार होता था। फिरोज शाह तुगलक के समय इक्ता व्यवस्था वंशानुगत हो गया। जो फिरोज शाह तुगलक के समय जो इक्ता व्यवस्था है वो वंशानुगत हो गया है। अब आइए हम देखते हैं दिल्ली सल्तनत के कला एवं स्थापत्य के बारे में। भारतीय तथा इस्लामिक स्थापत्य का ये मिश्रण है। चूना, राबिस तथा सुर्खी का प्रयोग किया गया है। अरबक्स, स्क्रीच एवं कुफी शैलियों का आगमन किया गया है। मेहराब तथा गुम्बद को प्रधानता, ये याद रखिएगा, इसमें मेहराब तथा गुम्बद को प्रधानता दी गई है। अब आइए देखते हैं हम शासक और कौन-कौन से निर्माण कार्य, इससे क्वेश्चन बनते हैं, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखिए कुतुबुद्दीन ऐबक ने क्या बनवाया है, बताया गया था कि अढ़ाई दिन का झोपड़ा अजमेर में और कुतुबुद्दीन ओ कुतुब मीनार का निर्माण भी प्रारंभ करवाया, लेकिन इन-, लेकिन इन्होंने कंप्लीट नहीं कर पाए थे। कंप्लीट करने से पहले भी, पहले ही इनकी मृत्यु हो गई थी। और दूसरा क्या बनवाया है, कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद, ये दिल्ली में बनवाया गया है। इल्तुतमिश के द्वारा सुल्तानगढ़ी, हौज ए शमसी, शमसी ईदगाह, अतरकीन दरवाज़ा, ये इल्तुतमिश के द्वारा बनवाया गया है। कुतुब मीन-, मीनार का जो निर्माण है ये किसके द्वारा कराया गया है, आइए देखते हैं। कुतुब मीनार का निर्माण भी इनके द्वारा पूर्ण कराया गया था। किनके द्वारा, इल्तुतमिश के द्वारा। तो याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। अब और, और आइए देखते हैं हम लोग अलाउद्दीन खिलजी। आपसे पूछ लिया जाता है कि अलाई दरवाज़ा किसने निर्माण करवाया है, तो अलाउद्दीन खिलजी ने। जमात ए खाना मस्जिद, हजार सितून, हौज ए अलाई, ये सब अलाउद्दीन खिलजी ने निर्माण करवाया है। मुबारक शाह खिलजी ये उमा वो उखा मस्जिद, मुबारक शाह खिलजी उखा मस्जिद का निर्माण करवाए थे। देखिए बलबन, बलबन ने बलबन का मकबरा बनवाया था, ये बलबन द्वारा बनवाया था। विशुद्ध इस्लामी शैली में, विशुद्ध इस्लामी शैली में निर्मित प्रथम मकबरा है, ये पूछा गया है कि इस्लाम, विशुद्ध इस्लामी शैली में निर्मित प्रथम मकबरा कौन सा है, तो बलबन का मकबरा है जो कि बलबन ने बनवाया था। अब देखिए, आइए देखते हैं कुतुब मीनार के बारे में। निर्माण कार्य किसने प्रारंभ करवाया था, याद रखिएगा कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा प्रारंभ किया गया था, लेकिन इल्तुतमिश द्वारा इसको पूर्ण का पूरा करवाया गया था। देखिए, चौथी मंजिल क्षतिग्रस्त हो गई थी, जिसकी वजह से फिरोज शाह तुगलक द्वारा चौथी मंजिल का पुनर्निर्माण करके तो चौथी एवं पांचवी मंजिल का एक मंजिल और, और बढ़ा दी गई थी। और फिर क्या हुआ, फिर सिकंदर लोदी द्वारा भी इस कुतुब मीनार का निर्माण वो मरम्मत करवाई गई थी। तो ये याद रखिएगा, आपको याद क्या रखना है कि कुतुब मीनार का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा प्रारंभ किया गया है, लेकिन निर्माण किस वो पूरा किसने करवाया है, कुतुब वो इल्तुतमिश ने पूरा करवाया है। और चौथी मंजिल क्षतिग्रस्त हो गई थी तो, तो चौथी और पांचवी मंजिल का निर्माण फिरोज शाह तुगलक ने करवा दिया गया था और फिर सिकंदर लोदी द्वारा भी इसको मरम्मत करवाई गई थी। अब आइए देखते हैं सल्तनत काल में कुछ विविध। आइए देखते हैं कृति लेखक। आइए देखते हैं जवामी उल हिकायत, जवामी, जवामी उल हिकायत ये है किसकी, ये है क्या है, जवामी उल, उल हिकायत है सदरुद्दीन मोहम्मद अल औफी की। दूसरी देखिए हकाइक ये हिंदी, ये किसकी है, अब्दुल वाहिद बिलग्रामी की। नेक्स्ट देखिए तहधीब अल तहबीब, तहबीब, तहधीब अल अखलाक, देख पता है ना कि थोड़ा सा इसके जो मध्य भारत के जो भी नाम होते हैं थोड़ा से कठिन वर्ड होते हैं, क्योंकि उर्दू में होते हैं जो कि हम लोग आम भाषा में यूज नहीं करते, इसे थोड़ा टफ हो जाते हैं। तो तहधीब अल अखलाक ये है इब्न मिस्कवाह की, ये ध्यान रखिएगा। अब देखिए वास्तुशैली संबंध राजपूत कौन है, देखिए सरकी, सरकी है झुकी हुई दीवारों के साथ विशाल मुख्य द्वार जिसको सरकी बोलते हैं। खिलजी क्या है, मेहराब की निचली सतह पर कमल कली की झालर ही खिलजी की है। तुगलक की क्या है, ढालू दीवारें जो कि सलामी स्थापत्य की है। विजयनगर की क्या है, स्तंभों में बोधिगोई का प्रयोग, ये वास्तुशैली उससे राजवंश का, यानी अगर सरकी होए आपको क्या दिखे कि झुकी हुई दीवारों के साथ साथ विशाल मुख्य द्वार, तो वो सरकी है। खिलजी क्या है, मेहराब की निचली सतह पर कमल करी की झालर खिलजी है। तुगलक क्या है, ढालू दीवारें हैं, ठीक है, तो ऐसे सब इसके वो है। अब देखते हैं स्थापत्य स्थल, देखिए जामी मस्जिद ये कर्नाटक में है, कलबुर्गी में। अब दूसरा जहाज महल ये धार है, मध्य प्रदेश में है। अटाला मस्जिद जौनपुर उत्तर प्रदेश में है। कुव्वत उल इस्लाम अभी हमने देखा था कुतुब कुतुब मीनार के साथ ही इसको बनवाया गया है, जहाँ कुतुब मीनार है, मतलब कहने का मतलब जहाँ कुतुब मीनार है वहाँ भी ये, ये मस्जिद है, इस्लाम है। तो क्या है कुव्वत उल इस्लाम ये दिल्ली में है, ठीक है। कितने बनाए कुतुबुद्दीन ऐबक ने। अब आइए देखते हैं सल्तनत काल। अधिकांश अमीर एवं सुल्तान तुर्क वर्ग से संबंधित है। सुल्तान जो है केंद्रीय शासन का प्रधान होता है। अमीर क्या है, सभी प्रभावशाली पदों पर नियुक्त व्यक्तियों को दी गई संज्ञा है। इनका प्रभाव उस समय अधिक जब सुल्तान अयोग्य और निर्बल अथवा अल्प वयस्क हो। शासनकाल देखिए, तुगलक वंश का शासन सबसे दीर्घकालिक है, खिलजी वंश का शासन सबसे कम समय तक है। जो तुगलक वंश का जो शासन है सबसे दीर्घकालिक है। जो तुगलक, ये पूछा जाता है आपसे, जो खिलजी वंश का जो शासन है सबसे कम समय तक चला। सबसे बड़ा कौन सा है? तुगलक, तुगलक वंश। क्या है सबसे बड़ा? क्या है? तुगलक वंश, याद रखिएगा। सबसे बड़ा किसका शासन है? तुगलक वंश। तो छोटा खिलजी वंश। अब नेक्स्ट देखिए, दक्षिण भारतीय राजवंश और उससे संबंधित राजधानी, एक सेकंड, उससे संबंधित राजधानी देखते आइए। देखिए ये एग्जाम में पूछा जाता है, पल्लो, पल्लो की राज, की राजधानी कौन सी है? कांची। पल्लो की कांची, पल्लो की क्या है? कांची। पांडे की मदुरा, पांडे की क्या है? मदुरा। यादव की क्या है? देवगिरी। यादव की क्या है राजधानी? देवगिरी। काकती, काकती की राजधानी वारंगल। होयसाल की द्वार समुद्र, होयसाल की द्वार समुद्र। अब आइए देखते हैं लोधीकालीन स्थापत्य। राजों की बावली का निर्माण सिकंदर लोदी द्वारा पंद्रह सौ सोलह में किया गया। शीश गुम्बद का निर्माण चौदह सौ उन्यासी, वो चौदह सौ, चौदह सौ नवासी ईस्वी से सत्रह, वो पंद्रह सौ सत्रह ईस्वी तक। अब देखते हैं दिल्ली के लोधी बाग का बड़ा गुम्बद दिल्ली के किसी भवन का सबसे पुराना पूर्ण गुम्बद संभवतः सिकंदर लोदी द्वारा निर्मित किया गया है। यानी कहने का मतलब ये है कि सिकंदर लोदी द्वारा दिल्ली के किसी भवन का सबसे पुराना पूर्ण गुम्बद है ये। अब देखते हैं हम लोग सल्तनत कालीन प्रमुख विभाग दीवान ए आरिज, जो दीवान ए आरिज आरिज है ये सैन्य विभाग है। दीवान ए रसालत है, ये धार्मिक मुद्दे या विदेशी मामलों की यहाँ पे देख रेख की जाती थी। अब देखिए नेक्स्ट दीवान ए बिजारत, बिजारत के विदेशी वो वित्तीय मामले या राजस्व विभाग क्या है? बिजारत क्या है? दीवान ए बिजारत वित्तीय मामले या राजस्व विभाग। दीवान ए इंसा क्या है? शाही सचिवालय सरकारी पत्र व्यवहार दीवान ए इंसा है। अब आइए देखते हैं सल्तनत इस दिल्ली सल्तनत साहित्य अमीर खुसरो, इनका मूल नाम क्या है? अबुल हसन यमुनुद्दीन खुसरो। क्या है इनका मूल नाम? अबुल हसन यमुनुद्दीन खुसरो इनका मूल नाम। इनका जन्म है बारह सौ तिरपन ईस्वी में पटियाली जिला कासगंज में हुआ था। प्रमुख उपाधियाँ क्या है? तूती ए हिंद, तूती ए हिंद इनकी उपाधियां हैं। नायक अमीर जलालुद्दीन खिलजी द्वारा इनको दिया गया है। तुर्क लाह निजामुद्दीन औलिया द्वारा इनको दिया गया है। प्रमुख रचनाएं इनकी क्या है इसमें याद रखिएगा, किरान उर्स उस सादेन तारीख है दिल्ली मोस्ट इंपॉर्टेंट है, है। और देखिए मिफ्ताह उल फुतूह, खजाइन उल फुतूह, तुगलक नामा याद रखिएगा, नूर सिपाह आसिका। कव्वाली संगीत शैली के प्रारंभिक रूप के यह आरंभ करता है। फारसी काव्य शैली के सबक हिंदी के जन्मदाता है। तबला एवं सितार का प्रचलन है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सबक हिंदी के जन्मदाता, तबला एवं सितार का प्रचलन, कव्वाली संगीत शैली के प्रारंभिक रूप के आरंभ करता है। उनकी रचनाएं तारीख दिल्ली, तुगलक नामा, ये याद रखिएगा।
और इनको अलाउद्दीन जलालुद्दीन खिलजी ने अमीर नायक की दी थी, ठीक है, याद रखिएगा। अब रचना और रचनाकार देखते हैं। देखिए, तबकात ए नासरी, तबकात ए नासरी मिनहाज उस सिराज की है। तारीख ए फिरोज शाही किसकी है? जियाउद्दीन बरनी, शम्स ए सिराज आफिफ की है। ताज उस, ताज उल मासिर हसन निजामी की है। तारीख ए मुबारक शाही याहिया बिन अहमद सरहिंदी की तारीख ए मुबारक शाही। फुतूह उस सलातीन, फुतूह उस सलातीन किसकी? अब्दुल्ला मालिक, अब्दुल्ला मलिक इसामी की है। राणा कुंभा क्या है? संगीत मीमांसा और संगीत राज राणा कुंभा के हैं। संगीत मीमांसा, संगीत राज। फिरोज शाह तुगलक के क्या है? उन्हें बताया है फुतूहात या फिरोज शाही, जो कि इनकी आत्मकथा है, ठीक है। फुतूहात ए फिरोज शाही ये फिरोज शाह तुगलक की है। और तारीख ए फिरोज शाही किसकी है? जिया बर, जियाउद्दीन बरनी की है। और शम्स सिराज आफीफ की है, ठीक है, ओके। तो ये थे हमारे क्या है दिल्ली सल्तनत के साहित्य। अब देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक विजयनगर साम्राज्य। क्या है? विजयनगर साम्राज्य। देखिए विजयनगर साम्राज्य में हम क्या पढ़ेंगे? संगम वंश। आपसे पूछ लिया जाता है कि संगम वंश के संस्थापक कौन है, तो हरिहर एवं बुक्का हरिहर संगम वंश के संस्थापक है। आपसे सलू वंश के भी संस्थापक पूछता है, इसके कौन है? सलू नरसिंह है। तुलु वंश के संस्थापक वीर नरसिंह है। आरावीणु वंश के संस्थापक तिरुमला। लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट है संगम वंश के संस्थापक कौन है? हरिहर एवं बुक्का है। आइए देखते हैं संगम वंश। इनकी जो स्थापना हुई थी 1336 ईस्वी में हुई थी। इसके संस्थापक कौन है? हरिहर तथा बुक्का है। हरिहर एवं बुक्का, देखिए क्या है ये, मोहम्मद तुगलक से पराजय के पश्चात पश्चात इस्लाम धर्म स्वीकारा। संत विद्यारण्य के प्रभाव से पुनः हिंदू धर्म में इनकी वापसी हुई है और शिक्षा की प्राप्ति हुई है। गुरु विद्यारण्य एवं भाष्यकार सायण से इनकी शिक्षा प्राप्ति हुई है। अब देखिए हरिहर द्वितीय, ये जो हरिहर द्वितीय थे ये बुक्का का पुत्र था। महाराजा धीराज की उपाधि से इसको सुशोभित किया। कनारा, मैसूर, त्रिचनापल्ली, कांची की विजय इसने की, इसके द्वारा किया गया। श्रीलंका के राजा से राजस्व वसूला गया। सबसे बड़ी सफलता है बहमनी शासक से बेलगांव तथा गोवा छीनना। शिव के विरूपाक्ष रूप का भी ये उपासक ये हरिहर द्वितीय। देखिए आपको ध्यान क्या रखना है, हरिहर बुक्का किसके संस्थापक है? संगम वंश के। और ये इस्लाम धर्म स्वीकार किए थे, बाद में हिंदू धर्म में इनकी वापसी हो गई थी। और हरिहर द्वितीय में क्या ध्यान में रखना है कि इनको महाराज धीराज की उपाधि से सुशोभित किया गया है। कनारा, मैसूर, तिरुचिरापल्ली, कांची की विजय की गई है, ठीक है। और अब आइए नेक्स्ट है सलू वंश। सलू वंश के संस्थापक कौन है? नरसिंह सलू हैं। संगम वंश के अंतिम शासक को पदच्युत कर शासक बना, यानी कि उनको हटाकर ये शासक बने। सलू वंश की भी स्थापना की। इम्माडी नरसिंह, ये नरसिंह सलू का पुत्र है। वीर नरसिंह द्वारा इसको हटा दिया गया है।
अब आइए देखते हैं तुलु वंश, जो इंपॉर्टेंट है, बस आपको इतना ही ध्यान में रखना। तुलु वंश, इसकी जो संस्थापक है वीर नरसिंह, वीर नरसिंह है, 1509 ईस्वी में इसका निधन हो गया था। अब आइए देखते हैं कृष्णदेव राय के बारे से में कुछ हम तथ्य पहले देख लें, फिर इनके बारे में जानते हैं। उदयगिरी किला, उदयगिरी किला कृष्णदेव राय द्वारा जीता जाने वाला पहला किला है। गजपति राजकुमारी तुक्का देवी अन्नपूर्णा देवी से विवाह हुआ है। रायचूर अभियान में इस-, इस्माइल आदिल शाह को हराया है। गोलकुंडा के युद्ध में कुली कुतुब शाह को हराया है, हराया है। पूर्ण, संपूर्ण साम्राज्य से विवाह कर, संपूर्ण साम्राज्य से विवाह कर को, विवाह कर को समाप्त कर, जो विवाह कर लगता था वो समाप्त कर दिया है। कि इसके बारे में था कृष्ण देव के बारे में। क्या क्या है एक बार और आइए रिपीट करते हैं। संपूर्ण समाज से विवाह कर को समाप्त कर दिया गया। गोलकुंडा के युद्ध में कुली कुतुब शाह को हराया। रायचूर अभियान में इस्माइल आदिल शाह को हराया। गजपति राजकुमारी तुक्का देवी सिंह का विवाह हुआ। उदयगिरा किली, उदयगिरा किला कृष्णदेव राय द्वारा जीता जाने वाला पहला किला है। अब आइए देखते हैं कृष्णदेव के, के बारे में। इनका जो शासनकाल है तेलुगु साहित्य का क्लासिकी युग कहते हैं इसको। इनके शासनकाल को क्या कहते हैं? तेलुगु साहित्य का क्लासिकी युग कहते हैं। उत्कृष्ट कवि लेखक हैं। रचनाएं क्या हैं इनकी? इनकी जो रचनाएं हैं अमुक्त माल्याद, जाम्बवती कल्याणम, उषा परिणयम आदि। मंदिर निर्माण, विट्ठल स्वामी मंदिर, हजारा मंदिर। संबंधित विदेशी यात्री कौन है? ये याद रखिएगा, ये वाला विदेशी यात्री कौन है? डोमिंगो पायस। किससे संबंधित है तो आप क्या बताएंगे? कृष्णदेव राय से। डोमिंगो पायस कृष्णदेव राय से संबंधित। इनकी जो उपाधि मिली हुई है आंध्र भोज, यवन राज, स्थापनाचार, अभिनव भोज। इनको संरक्षण आठ कवियों को इनको संरक्षण मिला हुआ। आपको ध्यान में क्या रखना है, ये शासनकाल, उपाधि और इनके संबंधित विदेशी यात्री मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब आइए देखते हैं अरावीडु वंश। ये क्या है देखिए, तिरुमल द्वारा सदाशिवराय तुलु वंश को अपदस्थ कर इनकी स्थापना की गई है। वेंकट सेकंड क्या है? राजा वाडिवार मैसूर राज्य का संस्थापक का, यानी कि ये समकालीन है। राजधानी चंद्रगिरी, स्पेन के साथ राजनयिक संबंध है। अब आइए देखते हैं शिष्ट भूकर। विजयनगर राज्य के आय के प्रमुख स्रोत हैं। अट्ठानवे या अट्ठावन केंद्रीय राजस्व विभाग है। हम्पी विजयनगर साम्राज्य की प्राचीन राजधानी है हम्पी। ये पूछा जाता है हम्पी क्या है? विजयनगर साम्राज्य की प्राचीन राजधानी है। विश्व विरासत स्थल यानी कि ये यूनेस्को में शामिल है, ये भी पूछा जाता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप ये पॉइंट है, याद रखिएगा। प्रमुख स्थापत्य विरूपाक्ष मंदिर। प्रमुख स्थापत्य क्या है? विरूपाक्ष मंदिर। अब आइए देखते हैं तालीकोटा का युद्ध, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तालीकोटा का युद्ध पूछा जाता है कि तालीकोटा का युद्ध कब हुआ था, तो जो तालीकोटा का युद्ध जो हुआ था 1565, कब हुआ था? 1565 ईस्वी में हुआ था, ये भी ध्यान में रखिएगा।
बीजापुर, अहमदनगर, गोलकुंडा एवं बीदर की संयुक्त सेना और बनाम विजयनगर। कौन कौन थी इसमें? बीजापुर, अहमदनगर, गोलकुंडा एवं बीदर की संयुक्त सेना और एक तरफ थी विजयनगर नगर था। तो इन लोगों के बीच था तालीकोटा का युद्ध है। बरार संयुक्त सेना क्या था? बरार संयुक्त सेना में सम्मिलित नहीं है। फरिश्ता युद्ध है तालीकोटा, युद्ध तालीकोटा में लड़ा गया। वास्तविक क्षेत्र राक्षसी तथा एवं तंगड़ी ग्रामों के मध्य स्थित है। वास्तविक क्षेत्र राक्षसी एवं तंगड़ी ग्रामों के मध्य स्थित है। हुसैन निजाम शाह ने स्वयं राम राय का वध किया। किसने किया? राम राय का वध किया। राम राय के दो मुस्लिम सेनापतियों गिलानी बंधुओं का विश्वासघात पराजय का प्रमुख कारण था। तत्कालीन तत्कालीन विजयनगर शासक सदाशिव राय राय वास्तविक शक्ति मंत्री, वास्तविक शक्ति किसकी थी? मंत्री राम राय के हाथों में थी। देखिए आपको इतना ध्यान रखना है कि तालीकोटा का युद्ध कब हुआ है? पंद्रह सौ पैंसठ। किनके इनके बीच में हुआ है? तो ये याद आप रखिएगा। राम राय का वध किसने किया है? हुसैन निजाम शाह ने किया था। तत्कालीन विजयनगर शासक था। विजयनगर शासक सदाशिव राय, जो वास्तविक शक्ति मंत्री राम राय के हाथों में दे दिया गया था। अब देखिए विजयनगर का प्रशासन, आइए देखते हैं प्रशासन। इसका जो स्वरूप था पारंपरिक निरंकुश राजशाही। राजा क्या था? अन्य पद नाम राय। राजा का पद सर्वोच्च होता था। सभी शक्तियों राजा के पास होती थी। सेना का सर्वोच्च अधिकारी ये राजा होता था। नायकर व्यवस्था दिल्ली सल्तनत की इक्ता व्यवस्था जैसे थी। सेना का जो कमांडर होता था नायक होता था। नायक क्या करता था? अपने क्षेत्र में कर कर वसूलने का अधिकार करता था। नायकों द्वारा राजा को भेंट प्रस्तुत किया करता था। इतना ध्यान रखिएगा इसमें। देखिए सब कुछ नहीं पढ़ना दिया है, लेकिन इतना नहीं पढ़ना है, आपको पढ़ना है इनका स्वरूप कैसे था और इस सेना कमांडर क्या बोलते थे? नायक। और राजा के पास कौन कौन सी चीज़ें होती थी ये ध्यान में रखना है। अब देखते हैं विजयनगर साम्राज्य के संरक्षण में साहित्य कौन कौन सी थी? तेलुगु, संस्कृत, कन्नड़। तेलुगु में क्या है? आमुक्त माल्याद, इसके जो लेखक कौन? अभी हमने देखा था कृष्णदेव राय हैं। मनुचरित के लेखक कौन है? कौन है? अलसानी पेदन्ना, ये मनुचरित के लेखक हैं। पारिजात अपहरणुमी, थोड़ा कठिन वर्ड है, क्या है? पारिजात अपहरणुमी, ये कवि कौन है? नंदी तिमन्ना है। अब देखते हैं संस्कृत में कौन है इसके लेखक? मधुरा विजयम, लेखक कौन है? गंगा देवी। उषा परिणयम, जाम्बवती कल्याणम, मदर मदलसा चरित्रम, अभी हमने पढ़ा है कृष्णदेव राय की है। राजकाल निर्णय, गुरु विद्यारण्य, प्रभु लिंगा लील, ये जो लेखक है चामरासा की। रामधन्य चरित्र, नल चरित्र, ये है कनकदास की। कर्नाट भारत कथा मंजरी, ये है कुमार व्यास की। याद रखिएगा कथा मंजरी किसकी है? कुमार व्यास। देखिए सब कुछ याद नहीं करना, आपको ध्यान में क्या रखना, ये देखिएगा आमुक्त माल्याद कृष्णदेव राय की है। और आपको ये ध्यान रखना नहीं कि कृष्णदेव राय की याद रखने का, और ये कथा, कथा मंजरी।
अब आइए देखते हैं विजयनगर साम्राज्य में सामाजिक जीवन कैसा होता था। देखिए, मंदिरों में देवदासी तथा समाज में सती व्यवस्था प्रचलित थी। उस समय मंदिरों में देवदासी होती थी और सती प्रथा प्रचलित थी। सती, सती प्रथा या सती व्यवस्था आप कह लो, उस समय प्रचलित थी। रेशम सूती वस्त्र तथा इत्र का चलन था। वेश्यावृत्ति का संस्थानीकरण था। समाज में चार वर्ण थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। संगम शासक मुख्यतः शैव धर्म के अनुयायी थे। वैभवपूर्ण उस समय जीवन था। अब देखिए विजयनगर की स्थापत्य कला, इनका जो कला था, मंदिर चार दीवारी से घिरा था, द्रविड़ शैली थी। प्रमुख भवन कौन से थे याद रखिएगा, हम्पी में विरूपाक्ष मंदिर, हजारा राम मंदिर और कमल महल। मंदिर की विशेषता क्या है? देवता तथा उनकी भार्या के विवाह समारोह हेतु मंडप, कल्याण मंडपम, सहस्त्र स्तंभ मंडप, अलंकृत स्तंभ, स्तंभ पर दरियाई घोड़े की मूर्ति, ये मंदिर की विशेषताएं थी। अब देखिए, अब आइए देखते हैं, तो ये सब था सब कुछ तो विजयनगर साम्राज्य के बारे में। देखिए विजयनगर साम्राज्य के बारे में पूछ लिया जाता है, ठीक है। अब आइए हम देखते हैं उत्तर भारत एवं दक्कन के प्रांतीय राजवंश। अब क्या देखेंगे? उत्तर भारत एवं दक्कन के प्रांतीय राजवंश के बारे में। जौनपुर, आइए देखते हैं जौनपुर के संस्थापक कौन है? फिरोज शाह तुगलक। ये जौनपुर नगर के बनाए थे, मतलब इनके द्वारा निर्माण कराया गया था। जौना खां मोहम्मद बिन तुगलक की स्मृति में बसाया गया था। जो जौनपुर है ये जौना खां, जौना खां किसको बोलते हैं? मोहम्मद बिन तुगलक की स्मृति में बसाया गया था। किसने बसाया था? फिरोज शाह तुगलक ने। अब आइए देखते हैं हम नेक्स्ट है मलिक सरवार। मलिक सरवार मोहम्मद शाह द्वितीय का दास था, स्वतंत्र सरकी राज्य का संस्थापक है। उपाधि सुल्तान से प्राप्त मिला है। कौन कौन सी? मलिक उस सर्क, ख्वाजा ए जहां, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये वाला पॉइंट। इब्राहिम शाह सरकी सबसे महान सरकी शासक है। सरकी शैली स्थापत्य का उदय है। जौनपुर भारत का सिराज बोलते हैं। हुसैन शाह सरकी, हुसैन वो जो सरकी वंश का अंतिम शासक है। बहलोल लोदी द्वारा इसको पराजित किया गया है। जौनपुर पुनः दिल्ली सल्तनत का भाग बन गया है। अब देखिए कश्मीर, कश्मीर क्या है? जैन उल आबेदीन, मूल नाम शाही खां, कश्मीर का सबसे महान मध्ययुगीन शासक है। कौन है? जैन उल आबेदीन। मुगल बादशाह अकबर से इसकी तुलना की जाती है। क्यों की जाती है? धार्मिक उदारता के कारण। गो हत्या पर पाबंदी इसने लगा दिया था, जजिया कर हटा दिया गया था। महाभारत का महाभारत राजतरंगिणी का फारसी में अनुवाद कराया किसने? यही शासक ने। कुतुब उपनाम से फारसी शायरी है। जैना, जैना जो है लंका द्वीप का निर्माण करवाया है। कहाँ पे? उलर झील में। अन्य नाम कश्मीर का अकबर इसको बोलते हैं। कश्मीर का अलाउद्दीन खिलजी, कश्मीर का अकबर, कश्मीर का अलाउद्दीन खिलजी, बूढ़े शाह महान सुल्तान बोलते हैं। अब आइए देखते हैं गुजरात, जफर खां। गुजरात में कौन था शासक? जफर खां के बारे में। सुल्तान, सुल्तान मुजफ्फर शाह के नाम से गुजरात का सुल्तान बना। मालवा के शासन हुसंग शाह को परास्त कर राजधानी धार पर अधिकार किया और बाद में वापस कर दिया गया। आइए देखते हैं महमूद बेगड़ा के बारे में।
अबुल फतह महमूद शाह की उपाधि इसको मिली। मूल नाम फतेह खां है। मुख्य विजय चंपानेर, गिरनार ये ढण किले हैं। अब आइए देखते हैं बहमनी। बहमनी के में सबसे पहले देखेंगे अलाउद्दीन बहमन शाह। इनका जो मूल नाम है हसन, उपनाम गंगू, उपाधि जफर खां बहमन शाह। बहमनी साम्राज्य की ये नींव रखें। राजधानी गुलबर्गा, वर्तमान कलबुर्गी। अहसानाबाद नया नाम। साम्राज्य को शासन के लिए चार तरफों या प्रांतों में है बांटा। कौन कौन से हैं? एक है गुलबर्गा, दौलताबाद, बरार और बीदर, इन्होंने बांटा। अब आइए देखते हैं बीजापुर। बीजापुर के में क्या है, आइए देखते हैं इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय, उपाधि कौन सी मिली इनको? जगत गुरु जनता द्वारा। अन्य नाम क्या है? है अबला बाबा, ये निर्धनों का मित्र, किताब ए नौरस के लेखक हैं। नौरसपुर नगर की स्थापना की है। विविध देखते हैं स्थापत्य निर्माण तुगलकाबाद वो गयासुद्दीन तुगलक ने बनाया था। किसके शासन में बनाया है तुगलकाबाद? गयासुद्दीन तुगलक ने। मोट मस्जिद सिकंदर लोदी ने। तुगलकाबाद गयासुद्दीन तुगलक में। अब आइए देखते हैं बहमनी सत्ता से स्वतंत्र हुए राज। देखिए जो ये थे हमारे, अभी हमने क्या पढ़ा है उत्तर भारत एवं दक्कन के प्रांतीय राजवंश के बारे में। हो सकता है आप लोगों ने पहले नाम ना सुना हो, वो बता सुना हो, तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है आप ध्यान में रखिए, इसमें मैंने बताया है थोड़ा बहुत, ठीक है। अब आइए देखते हैं हम बहमनी सत्ता से स्वतंत्र हुए राज्य कौन कौन से हैं। देखिए बरार, बरार जो है इसके संस्थापक कौन है? फतेह उल्लाह इमाद शाह है। राजवंश कौन है? इमाद शाही इसके राजवंश है बरार के। बीदर, इसके संस्थापक कौन है? अमीर अली बरीद। राजवंश कौन है? बरीद शाही है। अब आइए देखिए बीजापुर, बीजापुर कौन है इसके संस्थापक? यूसुफ आदिल शाह, ये इंपॉर्टेंट है। बीजापुर के संस्थापक कौन है? यूसुफ आदिल शाह। राजवंश कौन है? आदिल शाही। अहमदनगर इंपॉर्टेंट है, इसके संस्थापक कौन है? आ, मलिक अहमद है। राजवंश निजाम शाही है। गोलकुंडा ये भी इंपॉर्टेंट है, इसके संस्थापक कौन है? कुली कुतुब शाह, राजवंश कुतुब शाही। तो बहमनी सत्ता से ही स्वतंत्र हुए राज्य कौन कौन से हैं, आइए एक बार और देखते हैं। बाबर, वो सॉरी बरार, बीदर, बीजापुर, अहमदनगर, गोलकुंडा। कौन कौन से हैं? बीजापुर, अहमदनगर, गोलकुंडा, बीदर और बरार, ये सब बहमनी सत्ता से स्वतंत्र हुए राज्य हैं। अब आइए नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं, भक्ति और सूफी आंदोलन। क्या है? भक्ति एवं सूफी आंदोलन। देखिए भक्ति आंदोलन, भक्ति का अर्थ क्या है? निष्ठा या लगन। क्या है? भक्ति का अर्थ क्या है? निष्ठा या लगन। इसका जो उदय कहाँ हुआ है? द्रविड़ क्षेत्र में हुआ है। सूत्रपात क्या है? आठवीं सदी में आदि शंकराचार्य के उदय के साथ इसका इसका सूत्रपात है। प्रसार क्या है? दक्षिण भारत के अलवार यानी वैष्णव संतों द्वारा और नयनार शैव द्वारा। जो अलवार थे उनको क्या बोलते हैं? वैष्णव के, वैष्णव द्वारा। नयनार मतलब शैव द्वारा। पूर्ण जन्म पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी में इसका पूर्ण जन्म हुआ है। भक्ति आंदोलन के उद्भव के प्रमुख कारण क्या है? वैष्णव तथा शैव धर्म का प्रभाव है। हिंदू धर्म की कुप्रथाएं तथा बुराई इसमें बढ़ गई थी, इसलिए ये आंदोलन लाया गया है। इस्लाम के प्रसार का भय है कि इस्लाम बहुत हर जगह फैल जाएगा, इसलिए ये
आंदोलन लाया गया है। सूफी संतों का प्रभाव है, धर्म सुधारकों का भी प्रभाव है। इसको जो प्रवर्तक हैं ये पूछा जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, इसको आप इग्नोर नहीं करिएगा। आपसे एग्जाम में पूछा गया, जब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लगा रहे होंगे तो आपको इससे क्वेश्चन मिले होंगे। देखिए जो है प्रवर्तक है और सिद्धांत या संप्रदाय है, पूछ लिया जाएगा कि आदि शंकराचार्य के संप्रदाय कौन है, अद्वैतवाद। अद्वैतवाद कौन है, आदि शंकराचार्य है। रामानुजाचार्य के कौन से हैं, विशिष्ट, विशिष्ट द्वैतवाद या विशिष्ट द्वैत अद्वैतवाद रामानुजाचार्य के। मध्वाचार्य कौन है, द्वैतवाद। मध्वाचार्य के द्वैतवाद। निम्बिकाचार्य के कौन है, द्वैता द्वैतवाद। निम्बिकाचार्य के कौन है, द्वैता द्वैतवाद है। वल्लभाचार्य के कौन है, शुद्ध द्वैत या पुष्टि मार्ग है। वल्लभाचार्य कौन है, शुद्ध द्वैत या पुष्टि मार्ग। शंकर देव कौन है, एक शरण संप्रदाय है, एक शरण संप्रदाय है शंकर देव के हैं। अब देखते हैं नयनार। नयनार का भी मैंने बताया था, शिव भक्त हैं, उनको जो शिव की पूजा करते थे उनको नयनार बोलते हैं। अलवार किसको बोलते हैं, जो विष्णु की पूजा करते हैं। इनकी रचनाएं क्या हैं, भजनों का, भजनों का संकलन है, तेवरम या द्रविड़ वेद है। कुल संख्या तिरसठ है। प्रमुख संत, प्रमुख संत कौन है, है संबंदर, नामी नंदी, आदिगल आदि। महिला संत कराईकल, अमाईयार, इसैगना नियर आदि महिला संत है। आप इतना याद रखिएगा नयनार किसको कहते हैं, बस। विष्णु भक्त क्या है, अलवारों के भजन का संकलन है, है अलवा, विष्णु अलवार बोलते हैं। नाय नाल ईरा द्रव्य, नाय ईरा दिव्य प्रबंधनम। प्रमुख संत कौन से हैं, तिरुमल्लिसाई अलवार, नम नम्मलवार अंडाल एकमात्र महिला आदि है। इसमें महिला कौन सी है, अंडाल। अब देखेंगे भक्ति आंदोलन का स्वरूप। एक थे निर्गुण भक्ति, निर्गुण भक्ति, एक थे सगुण भक्ति। तो जो निर्गुण भक्ति थे ये निराकार ईश्वर में विश्वास करते थे। क्या करते थे, ये निराकार में विश्वास करते थे। आदि शंकराचार्य द्वारा लोकप्रियता इनको प्रदान की गई है। जाति भेद, मूर्ति पूजा पर आधारित परम-, जो परंपराएं थे ये अस्वीकार कर दिए गए थे। प्रमुख संत कौन है इसे, कबीर, रैदास। यानी क्या कहते थे, ये भगवान की जो मूर्ति रूप था उसकी पूजा नहीं करते थे, मूर्ति पूजा नहीं करते थे, इसलिए इनको निर्गुण भक्ति बोलते हैं। आपसे पूछा जाता है निर्गुण भक्ति में कौन कौन से आएंगे, संत कबीर और रैदास आएंगे, ठीक है। हम्म। अब देखिए इसमें सगुण भक्ति, इनमें मूर्ति पूजा साकार रूप में ये ईश्वर में विश्वास करते थे। पारंपरिक पूजा होता जैसे हम लोग आज करते हैं, प्रार्थना का समर्थन किया जाता था। प्रमुख संत तुलसीदास, सूरदास, मीरा आदि, मतलब ये भगवान को समझ में रख के पूजा करते थे। देखिए जो निर्गुण था ये सभी के लिए था, इसमें कोई नहीं था कि कोई था आ, मतलब ये है जैसे जो अछूत होते हैं ना, पहले मंदिरों में प्रवेश नहीं किया जा, किया जाता था, तो ये सब निर्गुण भक्ति में आते थे, ठीक है। तो इनको मतलब ये ना जाति भेद, मूर्ति, मूर्ति पूजा पर आधारित ये अस्वीकार कर दिया गया, इसमें जाति भेद नहीं था, कहने का मतलब ये है। आइए देखते हैं रामानंद के बारे में। ये उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन के प्रवर्तक कौन है, रामानंद। इनका जन्म बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में प्रयाग यानी प्रयागराज में हुआ है। सगुण ब्रह्म में विश्वास करते थे, ये सगुण ब्रह्म में विश्वास करते थे।
संदेशों का प्रचार प्रसार अधिकांश हिंदी भाषा में करते थे। बारह प्रमुख शिष्य जिसमें कबीर एवं धन्ना आदि आते थे। इन्हें पूछते हैं धान कबीर व धन्ना किनके शिष्य थे? रामानंद के थे। आइए कबीर के बारे में आइए देखते हैं। देखिए जो कबीर थे, इनका जो लालन पालन है, यानी लालन पोषण है, जुलाहा दंपति नीरू नीमा द्वारा किया गया था। बीजक मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बीजक कबीर के उपदेशों का संकलन है। इनकी रचनाएं कौन सी? साखी, शब्द, रमैनी आदि इनकी रचनाएं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है कबीर जी के बारे में। अमर मूल धर्मदास के साथ कबीर के संवादों का संकलन है, उसको बोलते हैं अमर मूल। अब देखते हैं महाराष्ट्र में। देखिए ये थे, अभी हमने देखा था इसमें भक्ति आंदोलन का स्वरूप निर्गुण और सगुण में। रामानंद किसमें कहते उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन के प्रवर्तक थे। अब देखते हैं महाराष्ट्र में कौन थे? नामदेव का नाम आपने सुना होगा, नामदेव। ये भक्ति आंदोलन को इन्होंने लोकप्रिय बनाया। नामदेव के गुरु कौन थे? विसोबा खेचर थे। वारकरी संप्रदाय से ये संबंधित हैं। अब देखिए विसोबा खेचर, विसोबो खेचर या खेचर नाथ ने रहस्यवादी जीवन की दीक्षा नामदेव को दी थी। ज्ञानदेव ने ईश्वर के सर्वव्यापी स्वरूप से नामदेव का परिचय कराया। नामदेव के कुछ गीतात्मक पद्य क्या है? गुरु ग्रंथ साहिब में संकलित हैं। अब आइए देखते हैं हम लोग बारह ज्योतिर्लिंग। कभी कभी पूछ लिया जाता है कि बारह ज्योतिर्लिंग कहाँ कहाँ पे है। आपको पता होना चाहिए वैसे भी कि बारह ज्योतिर्लिंग कहाँ कहाँ पे है। आइए देखते हैं हम लोग। सबसे पहले हम देखेंगे महाकालेश्वर। महाकालेश्वर है ये, क्या देखेंगे? महाकालेश्वर, ओंकारेश्वर, मल्लिका अर्जुन स्वामी, नागेश्वर, सोमनाथ, वैद्यनाथ, काशी विश्वनाथ, केदारनाथ, रामेश्वर, भीमा शंकर, भीमा शंकर, घृष्णेश्वर, त्र्यंबकेश्वर, ये बारह ज्योतिर्लिंग है। ठीक है, अब आइए देखते हैं गुरु नानक के बारे में। देखिए गुरु नानक का जो परिचय है, आइए देखते हैं। इनका जो जन्म है चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था। जन्म स्थान कहाँ पे? तलवंडी ननकाना साहब साहब पाकिस्तान में। मृत्यु कहाँ है? पंद्रह सौ उनतालीस में इनकी मृत्यु हुई थी। विशेष तथ्य क्या है? इन्होंने सिख धर्म की स्थापना किसने की थी? तो गुरु नानक ने की थी। ये सिकंदर लोदी के समकालीन है। एकेश्वरवाद में विश्वास करते थे। निर्गुण ब्रह्म की उपासना पर ये बल देते थे। किस पे? निर्गुण। याद रखिएगा, पॉइंट याद रखिएगा इनका जन्म ये पूछ लिया जाता है। गुरु का लंगर, गुरु का लंगर मुक्त सामुदायिक रसोई होती। गुरु का लंगर मुक्त सामुदायिक रसोई की शुरुआत की है। अनुयायी जाति पर ध्यान दिए बिना सामूहिक भोजन ग्रहण करना है, यानी कि ये गुरु का लंगर है कहने का मतलब ये है कि वहाँ पे मुक्त सामुदायिक रसोई बनाई जाती है और उसमें कोई भी जाति पर ध्यान दिए उनको खब, सब कहने का मतलब है कि जब जो भेदभाव किया जाता है कि यह जाति का है तो उसमें भेदभाव किए बिना सबको खाना खिलाया जाता है। प्रमुख कथन क्या है इनके, आइए देखते हैं। ईश्वर व्यक्ति के गुणों को जानता है पर वह उसकी जाति के बारे में नहीं पूछता, क्योंकि दूसरे लोक में जाति नहीं है। यानी कि इन्होंने जो जाति व्यवस्था है उसको खत्म करने की प्रयास किया है। अब आइए देखते हैं सिख धर्म से जुड़े कुछ तथ्य।
देखिए, अर्जुन, गुरु अर्जुन तथा गुरु तेग बहादुर द्वारा जोड़ी गई रचनाओं को अंतिम रूप से गुरु गोविंद सिंह द्वारा गुरु ग्रंथ साहिब में संकलित किया है। जो है गुरु अर्जुन देव, जो गुरु अर्जुन और गुरु तेग बहादुर द्वारा जोड़ी गई रचनाओं का अंतिम रूप जो गुरु गोविंद सिंह द्वारा दिया गया था, किसके द्वारा दिया गया था? गुरु गोविंद सिंह द्वारा गुरु ग्रंथ साहिब में सब संकलन है। गुरु अंगद गुरु नानक के उत्तराधिकारी हैं। गुरु गोविंद सिंह द्वारा पूछा जाता है, गुरु गोविंद सिंह द्वारा खालसा पंथ की स्थापना की है। गुरु गोविंद सिंह द्वारा खालसा पंथ की स्थापना की गई है। गुरु अंगद द्वारा गुरु नानक के उपदेशों का संकलन तथा गुरुमुखी लिपि का भी प्रारंभ किया गया है। अब आइए देखते हैं भक्ति आंदोलन का प्रभाव। देखिए, भक्ति आंदोलन का प्रभाव क्या पड़ा है इसमें? जातिगत भेदभाव पर यह प्रहार किया गया है, भाईचारों को इसको बढ़ावा मिला है, समाज सेवा को भी बढ़ावा मिला है, कर्मकांड और अंधविश्वासों की निरर्थकता के विश्वास में भी वृद्धि की गई है, लोगों के दैनिक जीवन में धार्मिक भावना की भी वृद्धि की गई है, समानता के आधार पर भी मानवता में वृद्धि की गई है, यानी उनको बढ़ावा मिली है। अब आइए देखते हैं सूफी आंदोलन। देखिए, भारत में जो सूफी आंदोलन है इसका जो प्रारंभ है बारहवीं से तेरहवीं शताब्दी में किया गया है। इनका सूफी विचार इस्लाम की रहस्यवादी परंपरा है। इस्लाम के अंदर उदारवादी विचार आंदोलन आते हैं। पीर तथा मुरीद जो है, पीर कौन है? शिक्षक है। मुरीद कौन है? छात्र की संकल्पना भी सूफी आंदोलन में की गई है। सूफी परंपरा दो वर्गों में विभाजित किया गया है, बासरा, बासरा और बेसरा। बासरा क्या है? इस्लामी, इस्लामिक नियमों परंपराओं को मानने वाले, और बेसरा क्या है? इस्लामिक नियमों परंपराओं को न मानने वाले बेसरा बोलते हैं। इसे कहते हैं बेशरम तो न मानने वाले, ऐसे आप याद रख सकते हैं। कादरी शाखा, इसके जो संस्थापक हैं शेख मोहिउद्दीन कादिर जिलानी है, जो कि बगदाद के। प्रथम प्रचारक भारत में शाह नियाम, शाह नियामतुल्ला मखदूम जिलानी ने प्रथम प्रचारक हैं। अब देखेंगे चिश्तिया सिलसिला। चिश्तिया सिलसिला, इसकी जो स्थापना है किसने की थी? चिश्त में, चिश्त में अफगानिस्तान में इसकी स्थापना चिश्त अफगानिस्तान में की गई थी। संस्थापक कौन है? अबू, अबू इसहाक समी चिश्ती, ख्वाजा अबू अहमद अब्दाल। अब हम देखते हैं किसके बारे में, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। जो ख्वा, जो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती है ये मोहम्मद गोरी के सेना के साथ भारत इसका आगमन हुआ है। पूछ लिया जाता है कि कौन सा चिश्ती था जो मोहम्मद गोरी के सेना के साथ आया था, तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती है। अजमेर इसका निवास स्थान था। भारत में सर्वप्रथम सूफी प्रचारक है। मृत्यु बारह सौ छत्तीस ईस्वी में हुई थी। गुरु कौन है? ख्वाजा उस्मान चिश्ती हारूनी। कौन है इसके गुरु? ख्वाजा उस्मान चिश्ती हारूनी। शिष्य कौन है? कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, ये इनके शिष्य। अब देखते हैं, आइए हम देखते हैं बाबा फरीद के बारे में। देखिए, बाबा फरीद जो थे चिश्ती सिलसिले को भारत में लोकप्रिय बनाया। ये बलबन के दामाद हैं। इनकी रचनाएं गुरु ग्रंथ साहिब में संकलित है। निजामुद्दीन औलिया, ये थे आध्यात्मिक गुरु किसके? बाबा फरीद के। इनके जो मृत्यु हुई थी तेरह सौ
तेरह सौ पच्चीस में इनकी मृत्यु हुई थी। दरगाह दिल्ली में है। सात से अधिक सुल्तानों के समकालीन है। अन्य नाम क्या है? महमूद ए इलाही, सुल्तान उल औलिया, जिनको बोलते हैं संतों का राजा। अलाउद्दीन खिलजी से मिलने से इनकार किया इन्होंने। शेख चलीम, शेख सलीम चिश्ती, चिश्ती शाखा के अंतिम सूफी संतों में से एक हैं। शेख उल हिंद की उपाधि इनको दी गई। जहांगीर का जन्म इनके आशीर्वाद से हुआ है मान्यता अनुसार। अब आइए हम देखते हैं, आइए हम देखते हैं अब नक्शबंदी सिलसिला। इसकी जो स्थापना है चौदहवीं शताब्दी सदी में हुआ है। इसके जो संस्थापक है ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंद हैं। ख्वाजा ख्वांद महमूद जो हैं कश्मीर को अपना केंद्र बनाए। ख्वाजा बाकी बिल्लाह भारत में मुख्य प्रचारक बने। शेख अहमद सरहिंदी बाकी बिल्लाह के शिष्य वजहत उल सुहूद का प्रतिपादन किया। मुजहिद इस्लाम धर्म के सुधारक हैं। संगीत का विरोध किया इन्होंने। अकबर की उदार नीतियों का भी विरोध किया। प्रमुख अनुयायी मुगल बादशाह औरंगजेब। अब आइए देखते हैं महत्वपूर्ण कुछ तथ्य हैं। सूफी सूफी संसाह मोहम्मद गौस ने कृष्ण को अस्वीकार स्वीकार किया। मोहम्मद गौस ने कृष्ण को स्वीकार किसके रूप में किया? औलिया के रूप में। सूफी संतों के निवास स्थान का नाम क्या है? खान का है। सूफी संगीत समारोह का नाम क्या है? समा है। इस्लाम के धार्मिक कानूनों के विद्वानों को कहा जाता है इस्लाम के धार्मिक कानूनों के विद्वानों को उलेमा। प्रेम वाटिका रस काव्य की रचना किसने की थी? इंपॉर्टेंट है, रस खान ने। पद्मावत, अखरावत तथा आखिरी कलाम किसकी रचना है? मलिक मोहम्मद जायसी की। तुलसीदास समकालीन किसके थे? अकबर और जहांगीर के। भारत का सादी कहा गया है अमीर हसन को। ईसा मसीह का जन्म हुआ था यहूदिया प्रांत के बे, बेथलेहम में, बेथलेहम में हुआ था ईसा मसीह का जन्म। अब आइए देखते हैं सल्तनत काल में विविध कुछ और विविध रह गए थे। आइए देखते हैं प्रमुख प्रांतीय शासक, प्रमुख प्रांतीय शासक आइए देखते हैं रणथंभौर, हमीर देव। चित्तौड़ किसके द्वारा? राजा रतन सिंह थे। गुजरात में कौन थे? कर्णदेव थे। देव देवगिरी में कौन थे? राजा रामचंद्र देव। ये याद रखिएगा, आपसे पूछा जाता है देवगिरी में कौन थे शासक? राजा रामचंद्र देव। चित्तौड़ में राणा रतन सिंह, रणथंभौर में हमीर देव, गुजरात में कर्णदेव। अब आइए हम देखते हैं, अब आइए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग रियासत प्रमुख शासक जो हमारे मदुरा में वीर पांडे थे, होयसाल में वीर बल्लाल थे, देवगिरी में रामचंद्र शंकर देव थे और वारंगल में कौन थे? प्रताप, प्रताप रुद्रदेव द्वितीय थे वारंगल में। अब आइए देखते हैं फरिश्ता, क्या देखेंगे? फरिश्ता। देखो फरिश्ता, इनका पूरा नाम क्या है? मोहम्मद कासिम हिंदू शाह। कुछ समय तक अहमदनगर के ये शासक थे। शासक मुर्तुजा निजाम शाही के दरबारी विद्वान थे। प्रमुख रचना क्या है? तारीख के फरिश्ता बीजापुर के शासक इब्राहिम आदिल शाह को समर्पित किया गया है। तो तह देखिए उससे पूछा क्या जाएगा, जो फरिश्ता हैं इनकी रचना कौन से है? तारीख फरिश्ता किसको समर्पित है? जो बीजापुर के शासक इब्राहिम आदिल शाह को समर्पित है। अब नेक्स्ट आइए, तहकीक ए हिंद, याद रखिएगा किसने किसकी किसकी रचयिता है? अल बरूनी है इसके लेखक। अंग्रेजी अनुवादक याद रखिएगा एडवर्ड सचाऊ हैं। हिंदी अनुवादक रजनीकांत शर्मा है। भाषा अरबी है। विजय स्तंभ चित्तौड़ राणा कुंभा द्वारा मालवा विजय के उपलक्ष्य में निर्माण किया गया है। विजय स्तंभ राणा कुंभा द्वारा मालवा विजय के उपलक्ष्य में निर्माण किराया कराया गया है। वास्तुकार कौन है? जैता, प्रशस्तिकार अत्रि और महेश। इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, आपसे ये पूछ लिया जाएगा, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। अब आइए देखते हैं हम लोग प्रमुख युद्ध एवं वर्ष। आपसे पूछा जाता है, मैंने बताया कि तालीकोटा युद्ध कब हुआ है, आपसे पूछा जाता है पंद्रह सौ पैंसठ में तालीकोटा का युद्ध हुआ है। चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में, ग्यारह सौ चौरानवे चंदावर का युद्ध हुआ है। पानीपत का प्रथम युद्ध इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ है। तैमूर का भारत पर आक्रमण तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में तैमूर का भारत पर आक्रमण हुआ है। अब आइए देखते हैं प्रशासनिक विभाग प्रारंभकर्ता शासक। देखिए जो दीवान ए मुस्तखराज है ये राजस्व विभाग के हैं, इसके कौन प्रारंभ किया था? दीवान ए मुस्तखराज, मुस्तखराज अलाउद्दीन खिलजी में। दीवान ए रियासत, रियासत बाजार नियंत्रण विभाग ये भी अलाउद्दीन खिलजी। आपसे पूछा जाता है कि दीवान ए रियासत के शासक कौन है प्रारंभ करता शासक, तो अलाउद्दीन खिलजी है। अब दीवान ए अमीर ए कोही ये कृषि, कृषि विभाग से है मोहम्मद बिन तुगलक। अब दीवान ए अमीर कोही कृषि विभाग से मोहम्मद बिन तुगलक। दीवान ए खैरात दान विभाग, खैरात मतलब नहीं होता कि दान में दे दिया खैरात, तो फिरोज तुगलक में। दीवान ए बंदेगान दास विभाग फिरोज तुगलक में। अब देखिए क्या है महत्वपूर्ण तथ्य है। हो, नोट, होयसाल, होयसाल राजवंश की राजधानी द्वार समुद्र का वर्तमान नाम हलेबीडु है, जो कर्नाटक के हासन जिले में स्थित है। वर्तमान में हलेबीडु के मंदिरों का विख्यात मंदिर कौन सा है? होय, होयसलेश्वर का प्राचीन मंदिर है। बेलूर में अवस्थित होयसाल काल में निर्मित चेन्ना, चेन्ना केशव मंदिर का निर्माण प्रारंभ करवाया था किसने? विष्णुवर्धन होयसाल वंश का शासक ने। अब आइए देखते हैं महमूद गजनवी के दरबार के प्रसिद्ध विद्वान एवं कवि फिरदौसी को दी गई उपाधि क्या है? है पूर्व का होमर। फरिश्ता की पुस्तक मैंने बताया था, तारीख है फरिश्ता का एक अन्य नाम क्या है? गुलशन इब्राहिमी। सल्तनत काल में इक्तदारों तथा इक्तदारों द्वारा सरकारी खजानों में जमा की जाने वाली अतिरिक्त राशि क्या कहलाती है? फवाजिल या फाजिल। अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्या है? मुगल। आइए देखते हैं मुगल वंश। देखिए मुगल वंश है जो ये हमारे एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभाता है। आप देख रहे हैं कि मुगल वंश और दिल्ली सल्तनत से क्वेश्चन बनते हैं। तो आइए सबसे पहले हम देखेंगे कि शासन की अवधि के बारे में। देखिए बाबर, बाबर का आप जानते हैं कि 1526 से 1530 तक ये शासन करते हैं। बाबर के बाद कौन आते हैं? हुमायूं आते हैं। फिर हुमायूं आते हैं, फिर अकबर आते हैं 1556 से 1605 ईस्वी में। फिर जहांगीर आते हैं, शाहजहां आते हैं, फिर औरंगजेब आते हैं, फिर उत्तर मुगल काल आते हैं जो कि चलता है हमारा 1707 से और अठारह सौ सत्तावन ईस्वी तक। तो आइए हम लोग एक एक करके देखते हैं। आइए परिचय।
देखिए, सबसे पहले हम जानते हैं बाबर। बाबर को जानते हैं, बाबर ने इब्राहिम लोदी से युद्ध किया हुआ था, तो पानीपत का प्रथम पानीपत का युद्ध हुआ था। पानीपत का युद्ध कब हुआ था आप बताइए, ये डेट पूछी जाती है। तो पानीपत का युद्ध कब हुआ था आप इसको कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि पानीपत का प्रथम पानीपत का युद्ध कब हुआ था। तो आपको पता है कब हुआ था, तो ये जरूर बताइएगा। वैसे बता दे रही हूँ कि पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में, में पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था। इसमें आपको पता है कि बाबर ने किनको हराया था, इब्राहिम लोदी को हराया था। ठीक है, तो इसी से शुरुआत होती है मुगल वंश की। ठीक है, तो आपको ये थोड़ा थोड़ा जानकारी होनी चाहिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं बाबर के बारे में। देखिए, बाबर जो है भारत में मुगल साम्राज्य के संस्थापक हैं, आपको पता है, अभी हमने अभी हमने बताया है। जो है तैमूर का वंशज है, ये पिता की तरफ से तैमूर के वंशज थे और माता की तरफ से चंगेज खां का वंशज है। मूल नाम क्या है, जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर हैं। चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में फरगना का शासक है, शासक बने ये। उनके जब ये शासक बने फरगना के, तब इनकी उम्र कितनी थी, लगभग ग्यारह वर्ष थी, ग्यारह वर्ष चार महीने थी इनकी उम्र, यानी बाबर के बारे में। कभी-कभी एग्जाम में आपसे पूछ लिया जाता है कि बाबर पिता की तरफ से किस वंश, किस वंश के थे, तो आप क्या बताएंगे, तैमूर, और माता की तरफ से चंगेज खान के वंश के थे। इनका मूल नाम क्या था, जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर। अब आते हैं, हम देखते हैं इनके सैन्य अभियान के बारे में। देखिए, 1504 ईस्वी में बाबर ने काबुल पर विजय प्राप्त किया। 1504 ईस्वी में बाबर ने काबुल पर विजय प्राप्त किया। 1524 ईस्वी में लाहौर पर इन्होंने अधिकार किया, परंतु दौलत खान के के कारण ये पीछे हट गए। लाहौर पर अधिकार किया लेकिन दौलत खान के कारण ये पीछे हट गए। फिर पंद्रह सौ पच्चीस ईस्वी में पंजाब पर अधिकार कर लिया और दिल्ली पर कब्जा कर स्वयं को हिंदुस्तान का बादशाह घोषित किया। ये कलंदर की उपाधि उसी समय समय ये धारण किए। युद्ध में जो युद्ध अपनाई गई थी, युद्ध में नीति पूछा जाता है कि बाबर ने किस युद्ध की नीति अपनाई थी, तो युद्ध में तुलुगमा युद्ध नीति अपनाई थी। बारूद, तोपखाना तथा घुड़सवार का इन्होंने वैज्ञानिक प्रयोग किया था। तो ये थे बाबर के सैन्य अभियान। और हम देखते हैं इनके युद्ध देखते हैं। देखिए, सबसे पहले बताया था कि इन्होंने युद्ध कब किया है, पानीपत का प्रथम युद्ध है। इसी के साथ इन्होंने इब्राहिम लोदी को हराया है और मुगल वंश की, मुगल साम्राज्य के ये संस्थापक बन गए हैं पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में। फिर खानवा का युद्ध आता है पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में। खानवा का युद्ध लड़ते हैं किनके बीच में, तो राणा सांगा को इनको, राणा सांगा को इन्होंने हराया था। और उसी समय खानवा के युद्ध के साथ ही इन्होंने गाजी की उपाधि प्राप्त की। आपसे पूछा जाता है कि कौन से युद्ध में बाबर ने गाजी की उपाधि धारण की, तो ये है खानवा के युद्ध में। तो खानवा का युद्ध किनके बीच हुआ था, बाबर और राणा सांगा के बीच में। आपसे क्वेश्चन बनते हैं। फिर नेक्स्ट आता है चंदेरी के युद्ध। तो पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी में में बाबर और मेदिनी राय के बीच में चंदेरी चंदेरी का युद्ध होता है, जिसमें मेदिनी राय को बाबर ने हरा दिया है। फिर होता है घाघरा का युद्ध। पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में घाघरा का युद्ध होता है, जिसमें में बाबर और महमूद लोदी के बीच में, जिसमें महमूद लोदी हार जाता है। अब देखते हैं व्यक्तिगत उपलब्धि क्या है। ये है तुर्की तथा फारसी भाषा का विद्वान थे बाबर। मातृभाषा चगताई तुर्की की थी। चार बाग शैली तथा व्यवस्थित बागानों के निर्माण को इन्होंने बढ़ावा दिया। पानीपत, जो इसको बोलते हैं हरियाणा, तथा संभल उत्तर प्रदेश में मस्जिद का निर्माण करवाया। ये जो अपनी आत्मकथा लिखी है आपसे पूछी जाती है, तुजुक ए बाबरी में तुर्की भाषा में इनकी आत्मकथा लिखी है। अब आइए हम देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। अब आइए देखते हैं हुमायूं और शेरशाह के बारे में। देखिए, जो बाबर के पुत्रों में हुमायूं जो है सबसे बड़ा पुत्र है। और कौन पुत्र होते हैं? कामरान, अस्करी एवं हिंदाल। हुमायूं, कामरान, अस्करी एवं हिंदाल। हिंदाल में हुमायूं जो है ये सबसे बड़ा पुत्र है। माता क्या है? वह माहम बेगम सिया, ये सिया बोलते हैं या माहम बेगम। ये हुमायूं कब बना शासक? 1530 में ये हुमायूं शासक बना। 1532 ईस्वी में चुनार दुर्ग पर इन्होंने प्रथम आक्रमण किया। देवरा तथा दोहरा का युद्ध 1532 ईस्वी में होता है, इसमें इन्होंने विजय प्राप्त की। किसके द्वारा होता है? शेर खां द्वारा हुमायूं की अधीनता को स्वीकार किया गया। क्या है? शेर खां द्वारा हुमायूं की अधीनता को स्वीकार किया गया है। देवरा या दोहरा का युद्ध 1532 ईस्वी में विजय मिली। अब देखते हैं इनके प्रमुख चार युद्ध हैं। आपसे ये जो युद्ध है हुमायूं के बारे में पूछा जाता है, आपसे कभी डेट भी पूछ लिया जाता है कि चौसा का युद्ध कब हुआ था और किनके बीच में हुआ था। देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं चौसा का युद्ध। तो जो चौसा का युद्ध कब हुआ था? 26 जून पंद्रह सौ उनतालीस। डेट याद रखिएगा, कब हुआ है? जून चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनतालीस में। इसमें शेर खान विजेता रहे और शेर शाह की भी उपाधि धारण की इसी के साथ। ये देवरा या दौरा का युद्ध में अभी हमने बताया कि इसमें हुमायूं विजेता रहे। ये युद्ध कब हुआ? 1532 ईस्वी में, इसको हमने पहले।